तोड़े वी आर कॉंटिन्यूइंग विदर चेप्टर ऑफ स्कोप मैनेजमेंट यह पांचवाँ चेप्टर है और इसमें जो हमने पहले तो इंट्रडेक्टरी बातचीत की ट्रेंड्ड वगरा ओवर्व्यू जनल कॉंसेप्स एजाइल की कंडिशन क्या हैं टेलरिंग कैसे की जाती है जो कि हम हर चेप्टर में यह चंद हैड़िंग जो हैं वो डिसक्स कर रहे हैं यहां पर भी की हमने उसके बाद हमने पहला प्रोस्स जो था प्लैन स्कोप मैनेजमेंट वो डिसक्स किया जिसका नतीजा जो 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 आउट्पूर्ट थे वो दो चीज़े थी एक management plan था और दूसरा scope management plan था और लाजमी बात है कि scope management plan is the main thing और requirement management plan जो है वो मैंने का था एक अलग शोबा है जिसमें जो काम तो business analyst का है लेकिन अगर business analyst ना हो तो आप ही को करना पड़ेगा as a project manager तो requirements gather की जाती है भले बेशक contract sign हुआ हो भले बेशक आपको charter मिला हो business case बना हो requirements पहले से इंडिवाइड हो even then यह project manager की जिमेदारी बनती है कि requirements को confirm करें क्योंकि requirements बदलती रहती है तो requirements को confirm करें और उसके बाद agree करें और agree होने के बाद जब requirements discuss हो जाती है और agree हो जाती है उसके बाद हम आते हैं अगले process की तरफ जो के हम इसके बाद पढ़ने लगे हैं define scope define scope में इन agreed requirements को हम product का scope बना देते हैं मतलब वो तमाम functions and features जो के product के अंदर होने चाहिए वो हमारा product scope बन जाता है और फिर उस product scope से हम project का scope निकालते हैं कि वो कौन से काम करने पढ़ेंगे जिनको करके या कौन सा तरीका कार या अप्रोच होगी हमारी जिससे ये product in features and functions के मताबग बनाया जा सके तो ये है जनाव ली थोड़ा सा background और कल हमने कहां चोड़ा था कल हमने जो हमारा collect requirements का process था मतलब हम दो process कर चुके थे पहला plans scope management और दूसरा collect requirements के process में हम आखर में थे उसके बिल्कुल जो output से उनको हम discuss कर रहे थे मैं उन outputs को एक दफ़ा आपको ले जाता हूं पीछे उसको discuss कर लेते हैं क्योंकि उन में कुछ चीज़ें important हैं इससे पेशतर के मैं उसके उपर जाओं एक और question पूछा था अभी यूनस साब ने और बड़ा अच्छा question था और normal misconception भी है तो इसको समझ लेना जरूरी है इन्होंने कहा कि हमारी organization में sow बनता है जो कि scope of work होता है और requirements तो उसी के अंदर होती है और product scope भी उसी के अंदर होता है और project scope भी उसी के अंदर होता है तो मैंने इनको फिर यह बताया कि पहली बात तो यह है कि यह word जो है scope of work sow यह की कि आपकी organization में इस्तेमाल होता है और भी वह सी organization में इस्तेमाल होता है मगर यह internationally this is not a recognized term SOW का मतलब होता है statement of work SOW का कतन यह मतलब नहीं होता कि यह scope of work है थोड़ा फरक है दोनों चीज़ों में statement of work वो एक general statement होती है जब आप किसी से कोई काम करवाना जाते हैं तो जो आप उसको एक broad statement देते हैं यार मेरी गाड़ी ठीक कर दो या मेरा घर बना दो या मोटी मोटी requirement से बताई जाती है मोटी मोटी उसके अंदर सको डिफाइन किया जाता है वो होती है statement of work मतलब आप किसी को क्या काम देना चाह रहे हैं यह usually contract से पहले होता है जब आप contract के लिए bids मंगवाते हैं उस وقت पहले अपने statement of work बनाई होती है उसमें आपने बयान कर करते हैं उसके लोग बिट्स देते हैं RFP लेके जाते हैं बिट्स परते हैं वगरा वगरा जो भी कर वह होती है तो कहने का मतलब है कि आप जो काम कर रहे हैं प्रोजेक्ट कर रहे हैं इसका contract sign हो चुका है इसका statement of work उससे बहुत पहले बनाया जा चुका होगा और किसने बन है कि statement of work का तालुक procurement से है इसका तालुक exclusively scope से नहीं है हाँ अलबता उस procurement का scope उसमें थोड़ा बहुत डिफाइन जरूर होता है दूसरी बात फिर scope क्या चीज़ है scope of work जो है वो throughout the documents होता है जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि जी जब आप business case बना रहे होते हैं या feasibility बना कमाम documents में scope का कोई ना कोई वर्जिन मौजूद होता है लेकिन जितना उपर का document होगा पुराना document होगा उतना सतही तोर पे scope को address किया जा सकता है लेकिन जब आप project management शुरू कर देते हैं जब आप project की planning शुरू करते हैं तो ये वो वकद है जब project manager जिस बन्दे ने ये काम करन होना है वो तफसील में scope को define करता है और जब वो मुकमल दोर पर define करता है तो चीज सामने आती है उसको कहते है scope statement और scope statement जिसे कहते हैं सबसे ज़्यादा detailed form of scope है वैसे तो scope charter में भी था वैसे scope और भी बड़ी जबहों पे था लेकिन this is the most detailed form of scope जो के project manager develop करता है इसका नाम है scope statement तो कहने का मकसद यह है कि गालिबन आप अपनी organization में जिस चीज को SOW कह रहे है scope of work तर असल वो scope statement है I do not contest with that terminology you are using that might might be already में हम कोई जगर नहीं सकते के नहीं इसको यह नहीं कहना चाहिए क्या है आप जो मतले के लेकिन आपको यह समझना होगा यह है क्या और इसमें होता क्या है तो अगर अगर यह आपकी statement sorry यह आपकी scope statement है तो फिर इसके अंदर यह कुछ होगा जो अभी हम पढ़ेंगे right I hope यह वाला point clear हुआ होगा के नहीं हुआ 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 एक और बात यहां पे clear एक और इन्हों ने युनस सब्ने बीच में बात की थी इन्हों ने कहा जी फिर requirement में product scope में और project scope में क्या परक है तो मैं यह बताता चलूँ कि एक तो आपका जब आपको project manager के तौर पे यह काम मिला तो requirements established थी बिजनस केस बना हुआ था contract sign हुआ हुआ था सब कुछ established था और एक amateur project manager कहेगा कि जनाब सब कुछ तो मौजूद है में काम शुरू करता हूँ यह बिल्कुल गलत अप्रोच है project manager की जिम्मेदारी है जिन लोगों ने ये पहले चीज़ें बनाई ये documents बनाए उनकी जिम्मेदारी उन documents को बनाने की हद तक थी project करने की हद तक नहीं थी project करने कोई में जो मसायल आएंगे वो project manager ने head on face on करने है therefore before he can launch into the project he must confirm all the requirements कहीं और कोई और requirement तो नहीं है कोई requirement ऐसी तो नहीं है जो cancel हो चुकी हो जरूरत ही ना रही हो तो यह confirm करना उसके लिए जरूरी है इस वज़ा से हमने कहा collect requirements करेंगे और collect requirements के शुरत में जो requirements हमारे सामने आएंगी वो wishes होंगी हमारे stakeholders की जो तो वो क्या क्या चाते हैं उनकी needs and expectations होंगी जरूरी नहीं है कि वो सारी की सारी requirements जो वो दे रहे हैं वो ultimately agree हों और project में डाल दी जाएं उनमें से बहुत सी चीज़ें हम उनको समझा देंगे वो cancel out हो जाएंगी कि यह requirement तो project के scope में ही नहीं आती यह तो हमें जो काम दिया गया है जो contract दिया गया है उसके अंदर इसको cover नहीं किया जा सकता तो मतलब यह आप पहले इस stage पर decide कर लेत जो project document से आप चीज़ें agree करके उठाते हैं उनको हम product का scope establish करने के लिए इस्तमाल करते हैं product का scope जो है यह वो agreed requirements हैं वो specifications और features जो उन agreed requirements में हमने select कर ली हैं यह करने हैं वो आपका product का scope बन गया और इस product scope को तक्वील पे पहुचाने के लिए जो काम जो approach जो तरीका कार इस्तम जी यूनस सब अधिया जी बताएं यह जब दो पार्टी कंट्रेक्ट साइन होता है पार्टी के पार्टी के यह सकोप होगा फाइनल requirements और सकोप जो भी हो चुका है उसके बाद जब आता है उसके पास vendor के पास vendor अपना manager जो भी उसका है वो अपना काम शुरू करेगा तो वो कैसे फिर दुबारा उसको चेंज कर सकता है उस मुझे एक बात समझाई है क्या आपने आज तक जिन्दगी में contract re-negotiate होते नहीं देखे क्या contract में कभी कोई change बाद में नहीं आई क्या ये अगर नहीं आई ना तो फिर तो ये कुरान वाली बात होगी कि कुरान कभी तबदील नहीं हो सकता contract भले कितना ही जबरदस्त क्यों नहों उसमें तबदीली वाकिया हो सकती है उसमें बाकाइदा तरीका दिया होता है contract के अंदर contract में तबदीली लाने का तरीका contract management plan के अंदर contract को तबदील करने का तरीका लिखा होता है कि दोनों parties agree करेंगी discuss करेंगी इस तरह meeting बैठेगी ये करवाई होगी तो तबदीलियां तो आती है contract में ये कौन कहता है कि contract कभी तबदील नहीं हो सकता है क्यों जी लेकिन बहुत काम चेंजर आती है बहुत मतलब प्रोजेक्ट कर रहे हैं अगर तो आप एक ऐसा प्रोजेक्ट कर रहे हैं जिसका scope बड़ा unstable है तो वहां changes contract में ब अगर आप कोई ऐसा काम कर रहे है जिसमें scope pretty much established है और उसमें बहुत ज़्यादा तबदीली आने की जरूरती है जो कि आपका case है आप कहरे है 90 to 95% तबदीली नहीं आती तो मैं agree करूंगा कि ऐसे project होते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा तबदीली नहीं आती लेकिन ये कहना बिल्कुल गलत है कि बिल्कुल भी तबदीली आने का chance ही खतम हो गया तो वो दरवाजा खुला रखना है और बकाइदा contract में भी लिखा हुए है कि ये दरवाजा कैसे कोलने है किसने कोलने है मतलब वो पूरा तरीका उसके अंदर defined है कि किन किन हालतों में contract में तबदीली ल होने वाला है ये जो कुछ भी है ये एक estimate के उपर एक अंदाजे के उपर agreement हुआ है कि हमारे ख्याल में ऐसा ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा अगर वैसा वैसा ना हुआ कुदरत में कोई ऐसी सुटेहाल अकर हुई जो risks अकर हुए को ऐसी uncertainties अकर हुई जिसकी वज़ा से कोई चीजें उस तरह पाया तकमील तक ना पहुंच सकी तो ये उन दोनों पार्टी में से किसकी जिम्यदारी में आएगा यहां तक लिखा होता है force major के बारे में भी contract में लिखा होता है कि अगर कोई ऐसी चीज़ा जो दोनों पार्टीयों के काबू में से बाहर है और contract साइन हो गया है जंग हो गई है आप गये यह तुमने डिले काउस कर दिया तो वह आप उसको डिले काउस नहीं कह सकती है पर वद्धार क्वार्मेंट कब तब तब्दील की जा सकती है कौन कर सकता है उसका तरीका कार क्या है इस आल डिफाइंड इन दी कांट्रें तो यह ना कहें के contract कभी तब्दील ही नहीं होता और यह बहुत अच्छी बात है कि आप सही वकत के उपर customer को बता दें शुरू में ही बता दें कि सर देखें हमने बाकी stakeholder से पूचा है और हमें यह पता चला है कि यह यह काम जो आपने contract में काया कि ऐसे होगा हमें यह लग रहा है कि ऐसा नहीं होने का अमकान और यह हमारे पास traction figures है इसकी रौशनी में जरा इसको दोबारा discuss कर ले और अगर re-negotiate करने की जरूरत है तो वो कर ले एक बात तो यह होगी एक और भी बात है जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ उसके बाद बात बिल्कुल clear हो जाएगी जो फड् सिर्दारियां हमारी organization की है वह हमारी organization ही की है अगर हमने कहा है कि हम यह काम हमारी दिम्मेदारी में आता है और हम यह complete करेंगे इतने पैसे में इतनी पैसे आप से demand करेंगे से ज़्यादर नहीं करेंगे तो उस सुरत में अगर कोई आप की तरफ से mis calculation हो गई है क्योंक ने कॉंट्रेक्ट दिया है उसका तो कसूर नहीं है कि आपने रॉंग बिड बर दी थी इसका मतलब है कि जो बिड साइन हो गई है भुगत नहीं आपको पड़ेगी क्योंकि आपका कसूर है अगर उसका कसूर हुआ तो उसको भुगत नहीं पड़ेगी आपका हुआ तो आप क्योंकि जब हम शुरू में ही एक गलती पकड़ लेते हैं बहले इसने भरनी है या उसने भरनी है लेकिन जिसने भी भरनी है उसे पता तो चल जाए कि मैंने भरनी है और अगर जरूरी पहसूस करते हैं कि नहीं यार यह तो कंट्रेक्टर के अंदर लिखा ही नहीं हुआ और कंट्रेक्टर का मसला है तो कंट्रेक्टर का मसला है तो कस्टमर से बात करने चाहिए कि यह रिकॉर्मेंट अगर आपने डलवानी है यह जरूरी रिकॉर्मेंट है स्टेकोल्डर कह रहा है अगर आप समझते हैं कि यह रिकॉर्मेंट होनी चाहिए तो भाई इसके तो इतन ना था तो उस वक्त डालने में पैसे ज्यादा लगेंगे वो भी समझदार है वो भी इस बात को समझता है और वो इसको री निकोशिट कर ले आई होब कि मैंने एंट भी इसको डिसकर्स किया अच्छा जी मैं वापस आता हूं अब जो पॉर्शन हमने छोड़ दिया था उसकी तरफ है लेट मी हाँ जी ये स्लैड भी आपके सामने आ जाती है हम बात कर रہे थे प्लक्रीक्वार्मेंट में आउठपूट किया निकलता है तो दोषीज़ें आउठपूट निकलती है एक आपके क्स्टमर से आई है कस्टमर से और टेकोडर से मैंने कल भी ये बात explain की लिए कि सिर्फ customer ही की requirement नहीं है और भी तो लोग हैं उनको भी तो पूछना है तो हो सकता है कि customer सिर्फ blindsided हो उसको कुछ चीज़े नदर आ रही हो कुछ ना आ रही हो तो हम बाकी stakeholder से पूछते हैं तो जैसे मैंने कल आपको सरीय वाली example दी ती कि लिखा हुआ है कि यह वाला सरीय इस्तमाल होगा तो वो तो market में available नहीं है ठेकेदार ने बताया हमें तो इसका मतरब ठेकेदार stakeholder है उसने जब बताया तो उसकी वज़ा से हमें stakeholders की हैं वो record कर लेते हैं और जब आप यह record कर रहे होते हैं तो इसकेद यह नहीं होता कि जनाब तुमारी बात सुनुगा तुमारी नहीं सुनुगा या यह बात बहुत मामूली है यह मैं नहीं सुनता हर तरह की requirement को आपका फर्स बनता है pen down करें note down करें और उसके बाद उसको evaluate करें और फिर उससे discuss करें कि जनाब यह requirement जो आपकी खायश है यह खायश project की हदूद से बाहर निकल जाएगी इसलिए हम इसे नहीं कर सकते या यह बहुत अच्छी requirement है मैं बात करता हूँ किसी से अब वो बात करने किसके पास जाएगा अपने बास के पास जाएगा वो कहेगा सर यह requirement तो बड़ी जरूरी है तो मगर यह आप देख लीजिए इसको हम कैसे adjust कर सकते हैं करना भी चाहिए कि नहीं करना चाहिए वो कहेगा हाँ यह requirement तो बहुत अच्छी है लेकिन हमने इसके लिए bid नहीं किया था अच्छा जिए अगर आपने bid नहीं किया था तो किसका कुसूर है अगर तो contract बाद में आपका जो customer है वो कहता है कि यह काम क्यों नहीं किया आपने और आपके हैं यह तो हम bid करना बोल नहीं है क्योंकि contract तो मेरे मेरे साथ नहीं साइन हुआ हुआ as a project manager थोड़ी कोई sign करता है उपर से contract तो एक company का दूसरी company के साथ contract sign होता है तो वो जिन लोगों ने sign किया वो जाके उसे नहीं negotiate करे project manager उनके साथ बैठ जाएगा लेकिन यह उसका उसकी जिम्यदारी नहीं है contract क negotiate करना I am specifically talking about the upside contract जिसके आप seller है जिसको आप provide कर रहे हैं फिर I am not talking about the outsourcing which you will do जो contract आपने आगे किसी को देने है वो आपकी जिम्यदारी में आती है वो आपकी procurement है लेकिन जो contract आपको मिला है वो आपको मिला है वो आपने नहीं किया है आपने उसको sign नहीं किया हुआ उसको आपकी organization के किसी procurement के बंदेने या CEO ने या whomsoever is concerned उसने उसको दूसरी party के sign किया ह हुए खैर जी यह बात होगी तो requirement documents के हवाले से क्या-क्या चीजें हैं इसमें बुनियादी तोर पर जो चीज़ है मैं इसके उपर focus करना चाहता हूं वो यह है कि requirements होती कितनी कि जम्की है तो requirement document जो है वो यह describe करता है कि हर एक जो individual requirement है वो कैसे आपके business need को पूरा करती है या जिसे आप ग्रादर project objective को और्गनाइशन के objective को business need को business value को मतलब उसकी तरफ कैसे जोट कर रही है अगर कोई requirement आपको लगता है कि project के मकासित के लिए सूदमन्द नहीं है ऐसी requirements को project के अंदर नहीं होना चाहिए requirements may start out of a high level जैसे मैंने आपको का कि requirements तो पहले भी मुझूद है और वो हो सकता हाई लेवल की हों मोटी मोटी requirements हों लेकिन अब वो वकद आ गया है progressively elaborate होते होते कि हम तफसील से की requirements दे सकते हैं ये भी एक वज़ा है कि जो requirements हमारे पास पहले से थी वो शायद broad थी अब उन requirements खोद के explain करना है तो हम इस वज़ा से भी stakeholder के पास जा रहे हैं क्योंकि हमने इनी requirement की बुनियाद की उपर calculations करनी है और मोटी मोटी requirements की उपर calculation नहीं हो सकती है तो requirements को explain भी तो करवाना है and become progressively more detailed as more information about the requirement is known तो I hope कि ये point भी clear हो गया कि requirement एक तो तबदील हो को जो तबदील होती है requirement में वो यहाँ पर explore होती है और एक further elaboration भी तो explore होती है कि जो requirement मोटी मोटी दी गई थी उसको मजीद खोला जा सके तफसील से समझा जा सके before being baseline requirements finalize करने से पहले या agree करने से पहले requirements need to be unambiguous यह देखें बड़ा important है कि वह बंदा कहता है कि यह अच्छा होना चाहिए और भाई आपका क्या मतलब है यह चीज़ अच्छी होनी चाहिए और अच्छा करें यह तो कोई explanation नहीं कि अच्छा होना चाहिए तो दैट मस्ट भी प्रॉपर्ली अनिम्बिवेस मेरेबल और टेस्टेबल होना चाहिए आप में इतना अच्छा हो कि इस चुई के नाके से गुजर जा जो भी आपके मेर किया जा सकता हो जी साथ सर यह पिछले कुछ मिनट से जो है यह बाकी लोगी मैसेज कर रहे हैं स्लाइड बिलकुल गाइब होगी है ग्रे स्क्रीन हम देख रहे हैं सरफ ओके एक मिनट एक मिनट मैं अभी इसको दूर्स कर देता हूँ नहीं आया जी अभी तक सर नहीं अभी तक नहीं है अब आगया होगा जी सर आगया थैंक यू एनिवेज यह से पहले एकी स्लाइट थी मैं पीछे चला यह था हूं आपको दिका तो उसमें कोई खास एक बात थी जो मैंने आप से किया अधरियर प्रक्राइट रहा है है यह सही मतलब इडिविक्ल जॉब तू रही आपकी स्टाइट थी अधिया थी कि रागया थी हैं यह नहीं पहले आपको दूसरा है रिक्वार्मेंट जो शुरू में गैदर की गई थी वह उख लेवल की थी जैसे जैसे घॉंगे चलता ज जाती है और सबसे ज्यादा तफिरी requirement project manager एकटी करता है या for that matter project शुरू होने के बाद एकटी होती है वह बात तो हम पहले करी चुके है कि काम तो यह business analyst का है जगिन अगर business analyst नहीं है तो फिर project manager को करना पड़ेगा तो project के अंदर हो रही है तो हम इस हुआले से project manager की जिम्मेदारी की तरफ इसको डाल देते है अच्छा जी requirements finalize baseline का मतलब है finalize होने से पहले ये ensure करना है कि requirement जो है वो measurable हो unimbigous हो कोई शकूको शुबाक से पात पाक हो measurable हो उसको नापा तोला जा सके test किया जा सके मतलब आप testing criteria भी साथ दे दें आप कहेंगे ये चीज़ जनाब इतनी white हो और इसको test करने के लिए आप फुलानी template के अगेंदे रखके check कर सकते हैं तो testability भी बता दें साथी traceability भी बता दें complete कैसे कहलाएगी वो चीज़ कंप्लीट कैसे कहलाएगी वो चीज़ कंप्लीट कैसे कहते हैं criteria of done भी बता दें यहाँ we will consider it complete consistent and acceptable to the key stakeholder मतलब आपको पता ही है कि बहुत चे स्टेक होड़र्स हैं और हमने सब के साथ balance out करना है तो वो कौन सा consistency level है जिसमें सारे stakeholders satisfaction पे पहुंच सकते हैं बड़ा मुश्किल काम है requirements को इसान काम नहीं है मिरे खाले मैंने आपको वो example दी थी कि जो stakeholder के होले से का था कि वो गदा सर पर उठ कुछ रख तो नहीं सकते लेकिन यह आपका art as a project manager कि आप सब को consensus कैसे gain करते हैं अगर सब की बात agree 100% ना भी हो सकती हो तो बाकी लोगों को consensus gain करते हैं कि यह जनाब थोड़ा सा आप छोड़ें थोड़ा सा आप तो ultimately ऐसी situation उनके सामने रखते हैं जो सब के लिए acceptable format of the requirement document may range from a simple document डिपेंड करते हैं कि project किस किसम का है कितना complicated है अगर तो साधा सा project है चोटा सा project है तो शायद उसको एक पेड़ की requirements होंगी उसकी अगर ज्यादा complicated हो सकता है कि manual के manual बने में हो उसकी requirements के और आप मेंखाल है deal भी करते हैं इस किसम की situation के साथ जिसके अंदर all the requirements को by stakeholder by priority to more elaborate forms containing an executive summary detailed description attachments drawing भी हो सकती है उसमें उसमें और कोई specifications भी हो सकती है standards के भी link हो सकते हैं तो कहने का मतलब है कि this could be a very detailed document also अच्छा जी बहुत सी organizations जो है वो इसको requirements को जो categorize करती है वो मुख्तिक किसमों में करती है अब यह बड़ा important point है कि requirements को कैसे categorize किया जा सकता है कुछ लोग इसको कहते हैं जी यह business और technical requirements होती है business objective को या business value को और उन चीज़ों को target करें और technical solution को target करें former referring to the stakeholder need in the later as to how these needs will be implemented तो technical है कि काम कैसे होगा तो requirements can be grouped into classifications allowing for further refinement and detail as the requirements are elaborated मतलब आपकी मर्जी है आप अपनी requirements को किन categories में distribute करना पसंद करते हैं लेकिन generally requirements जो हैं उनको एक आपको मैं guideline जरूर दे सकता हूँ वो यह है जी कि this is the general classification मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आप सौफी से दी यही classification इस्तमाल करें आप अपनी बना लें आपकी organization को अपना मजाज है कि वो जो मर्जी करें लेकिन generally speaking यह देखा गया है कि requirements इन किसमों की होती है एक होती है business requirements जैसे कि यह पिछली slide में उसने explain किया उसने का stakeholder needs से जो relate कर रही होती हैं वो business requirements हैं और जो technical requirements जो हैं वो उसने कहा जो solution से relate कर रही होती हैं तो यह एक तो sorry business requirements हैं जो कि business की value और business की objectives और project की objectives और वो उन चीज़ों को stakeholder requirements है जो stakeholder को solution जो के technical side को अच्छा मज़े की बात यह है कि जो solution requirement है दर असल यह वो चीज़ है जो project manager के concern की चीज़ है बाकी requirements भी वो they confirm कर सकता है लेकिन वो उन चीज़ों का master नहीं है वो यह तो कह सकते है हाँ यह business requirement है ok confirm होगी confirm होगी लेकिन वो उसका master नहीं है उसको तबदील नहीं कर सकता उसे किसी समशुना लेना पड़ेगा लेकिन असल में वो चीज़ जिस चीज़ का master है वो है solution requirements में exactly उस चीज़ की डिमेंशन क्या होगी, कलर क्या होगा, लेंथ क्या होगी, विड्ड क्या होगी, ये वो चीज़े हैं जिनको हम कहते हैं functional requirements. तो solution requirement जो होता है वो उसमें आपकी functional requirements और non-functional requirements होती है. functional requirement उस चीज़ की functionality है, अगर एक table है तो इतना वजन उठाने के काबिल हो, उसका रंग ऐसा हो, उसके निचे इतनी space हो, leg room हो, कि उसके निचे साथ बंदा कुर्शी के साथ बैच सके, या things like that. तो ये उसकी functionalities हैं. ये जो प्री भी functionalities हैं, these are concerned with the scope. ये scope को define करती हैं. लेकिन कौन सी functionality, किस quality के मताबिक पूरी करनी हैं, वो non-functional requirement है. याद रखिएगा, quality is a non-functional requirement in technical solution. इन solution requirement एक तो scope वाला portion है, quality वाला portion है. non-functional requirement जो हैं, वो आपकी quality requirements हैं. project की quality requirements. ठीक है जी? अच्छा, अब आप ये हिरान होंगे कि यहां तक पहुंचा है, quality की बात करता है. आखरी वाली requirement जो सब से नीचे लिखी हुई है, वो भी लिखा है quality requirement. तो मैं आपको ये बताता च चलूँ कि वो quality requirement इस non-functional requirement से different है. ठीक है जी? तो आपका जो concern है ना, वो है functional and non-functional अपने project के अंदर. ये ज़्यादा focus है आपका. बाकी चीज़ों को भी आप देखेंगे, लेकिन लाजमी बात है, उनकी expertise नहीं है, वो आप लिखेंगे, confirm करेंगे, और किसी से पूछेंग लेकिन जो solution requirement है, उसमें आप functional और non-functional requirements के जमेदार खोद हैं. राइट? और you are a specialist in this area. तो functional requirements, scope की requirements है, scope वाली चीज़े है, इस टेबल की scope में क्या आता है, इसकी length width क्या है, इसकी function क्या है वगरा वगरा. लेकिन non-functional है कि इस table की quality क्या है? अब ये बड़ा debatable point है, अक्सर लोग इसी लिए confused करते हैं quality और scope को, कि वो पूछें जी quality इसकी क्या है, कि जी इसकी length 3 foot होनी चाहिए, ये quality है, ये क्या बात हुई? ये क्या बात हुई? तो ये agree with this, कि 3 foot length of the table is the quality? ये मुझे कोई जवाब देना में करेगा? ये 3 foot length क्या चीज़े है? ये functional requirement है, ये non-functional requirement है जी साथ? ये functional requirement होगी ये उसकी non-functional requirement नहीं है, ये जो है, ये उसका आप functional requirement या attribute कह सकते हैं, ये उसकी quality नहीं है, वंडरफुल, वंडरफुल, तो इसका मतलब है कि ये जितनी भी आप dimensions उठाते हैं, color क्या होगा, length क्या होगी, width क्या होगी, ये सब खुछ जो है, ये functional requirement है, वो किस चीज का capable होगा, वो चीज, product आपकी, उसमें क्या-क्या capabilities होगी, ये सब functional requirements हैं, अगर ये सब functional requirements हैं, तो फिर कोई मुझे ये बताए, कि quality requirements क्या हैं, जी कोई, please raise hands, साथ के लावा, साथ ने जवाब दे लिए, जी जनाब, कि मौमद यूसफ साथ, जी सर बोने, रवाज आ रही है, जी जी बिल्कुल आ रही है, अच्छा सर जिस तरह साथ ने बता दिया कि function में, जिस तरह उनका function बता दे कि main function, सर उसके जो quality है, उसमें कि उसका color किस तरह होना चाहिए, उसका जो color है, उसका जो dimension है, वो उसके quality में आता है, सर ये तो उन्होंने कह दिया कि ये तो dimension, तो functional requirement है, color तो functional requirement है, सर कॉल्ट, color white होना चाहिए, जिस तरह मैं आपने, आपने सर बता दियें कि 3 foot की, मैं एक table की बात बता रहूं, या table है, और उसकी शसरा चेर का जो वो है color है क्या जाहिए table का, उसके color क्या होना चाहिए, उसका size, जो आते हैं, वो सर, उसके quality में जिसको आप वो सर उसको प्राव इसको कह सकते हैं इनके परमीटर जो स्पेस्पिक परमीटर जैंड वो क्वाल्टीज में आते हैं कलर उसको क्या होना चाहिए उसका जो है वो सर सोफा उसका उसका उसके उपर क्या मैं समझ यहां सर मैं आपकी बास समझे हूं प्रच्ट इंड होना चाहिए ये सब बाते हैं तो फंशनल रिक्वार्मेंट से उसकोप में आती है इनसे तो वाइर जाहीं नहीं सकते आप सौल जब देढ़िए है के क्वालिटी क्या है यह में हो उसके जो इंग्रेडियन्स वगरा हैं वो यूज होंगे यह सारे क्वालिटी में आते हैं मुझे बताएं कि मैटीरियल कॉलिटी तो आपने कह दिया वाट इस मटीरियल वनक्रियल नहीं है सब्सक्राइब तो इसकी फंक्शनल रिक्वार्मेंट हो सकती है मैं आता हूँ आपके फॉइंट की तरफ आप आपके क्रीवन बात से कह रहे हैं यह जदर चलते हैं महमद जूनस साब की तरफ है सबस्क्राइब कि इसमें जो है मैंटीरियल की क्वालिटी के वुट की क्या है किस इसके इलावा वर्क मैंन्शिप भी है लोगो निए लिए वार्टे अज़ाएं अब लूगों की जिंदगी असान बना देता हूं मैं कहता हूं कि ज्यादा फट्डे में पड़ते ही नहीं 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 पड़ते हैं हम ऐसा करते हैं कि हम एक इसी स्पेसिफिकेशन के लेते हैं कि मेज की लंबाई तीन फूट होगी बस और कोई रिक्वार्मेंट की बात नहीं कर रहा हूं मैज की लंबाई तीन फूट यह क्या है यह स्कोप है ना यह स्कोप में आता है ना तो अब इस तीन फूट के अंदर क्वालिटी का है जी जनाब अपना महमद नासर साथ कुछ बताएंगे जी सर नासर साथ तीन फुट के टेबल में यह जो तीन फुट उसकी लंबाई है यह उसकी स्पेसिफिकेजिन है ना तो यह उसकी फंक्शनल रिक्वार्मेंट है अब इसकी तीन फुट की क्वालिटी आप कैसे इंशूर करेंगे क्वालिटी क्या है इसके अंदर आपका माइक नहीं ओन अन्मूट कीजेगा और लोगों ने भी आत्कड़े किया मैं फिर में उनकी तरफ जाऊंग जी शाम साब बोलिए जी सर पहली चीज़ों यह कि फंक्शनल जो रिक्वार्मेंट्स हैं उसको देखना है कि वो बीटकर हो रही है या नहीं हो रही है है यही तो बात है कि वह मीट हो रही है कैसे चख करेंगे और वुड्यू नो दैट जो जो स्पेक्स हमने डिफाइन की हैं जो डिसकर्स एग्रीट की हैं जो लॉग की है ऑफिसका नहीं एक स्पेक्स एक मिन एक स्पेक्स मैंने आपको दिया स्व तीन फूट लंबाई इसको कंफर्म कैसे करेंगे इसकी क्वालिटी कैसे चेक करेंगे एक सब्सक्राइब जाहिरे टेबल जब तियार हो जाएगा तो उसके बात करेंगे ना प्रोड़क्ट जब प्रॉडक्ट सामने आएगी तो करेंगे सरफ प्रॉडक्ट गई एक तरफ मुझ इस एक स्प्वेक की कॉलिटी बटी का इसरो آپ मुझे ए करके बताहें का ए तरीन फूड का टेबल बन गया कि न 700 वीट मुझे दिना इसकी क्वालिटी करके मुझें कैसे करेंगे जो जो इसको कहते हैं तीन फुट क्वालिटी नहीं है वह चीज किस हद तक तीन फुट के बराबर आ रही है यह और हर जो फंक्शनल स्पेसिफिकेशन होती है उसके पीछे क्वालिटी स्पेसिफिक होती है दू थीन लोगों ने हाथकड़ा किये थे शमसप आपको मैं होल्ड करता हूँ जरा बशारद साप बड़ी देर से हाथकला किया हुआए और भी एक दो लोग थे जी भी बशारद साफ जो रोग हाथ खड़ा करते हैं तो खड़ा रखा करें ताकि मुझे पता चले कि आप से भी बात मैंने करनी है जी बशारत साथ सर आपकी आवाद नहीं आ रही है फिर वो चेट वंडों में खोल के देखता हूँ को आपने कुछ काया है अब मेरे लेटरस तो कोई किसी ने कुछ नहीं का बशारत साथ की आवाद नहीं आ रही तो आम सॉरी शम्स के पास वापस आता हूं जी शम्स को बात समझ आई जी सर जी सर ओके सर यह पैसर मेरा यह टेबल आज टैयार हो चुका है यह वतायों सर्टेबल को छोड़ें हम्वर्म की हर सबस्गी की आप की क्वालिटी चेक होगी टेबल की कोई क्वालिटी नहीं वोती टेबल की हर ठीचन जो है उसकी क्वालिटी होती ही तो जहां लगे उसके पीछे www.nh.um ठीक है जी मतलब non functional requirement जो है ये project quality है project की quality जो होती है वो non functional requirement होती है अब एक example ले लिजी आपको बात समझा जाजएगी आपने कहा ये तीन foot table मैंने बना दिया आपने पेश किया मुझे मैं customer था आपका मैंने का जी ये table मैं reject करता हूँ मैंने reject कर दिया और आप्का टेबल मैंने आपको requirement में दिया था कि तीन foot लंबा होना चाहिए मैंने लंबाई की ओपर रिज्ञेक्ट कर दिया वह नहीं आप क्या कर लेंगे कियो मैंने reject किया कि अकर तो करता है तो इसका मतलुत है कि जो हमारे हमारी जो आप भाता है तो हो मताया कि पहली बात यह है कि आपका क्लेम यह है कि मैंने तीन फूट का टेबल बना दिया उसका क्लेम यह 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 तेन फूट है ही नहीं अगर वह भी ठीक हुआ और आप भी ठीक हुए तो कहा मसेला है आप क्यों ठीक हैं आपका क्या आर्गुमेंट है कि यह तीन पूट है बताए ना जरा सर उसके अंदर सर मैंने तो अपने जो जो स्पेक्स त्री फीट दिये हैं उसमें उसके मतावए त्री फीट त्यार कर दिया है और उसके इलावा यह तो सिर्फ लेंग्ट की बात हो रही है आप पूरे टेबल की उपर आजाएं कि यह स्पेक्ट ना चेक करो यह दरा मुझे पता नहीं है तो दूसरी स्पेक्ट क्यों नहीं देख लेते हैं आप लोग यह तो नोनसेंस बात है या टेबल की हर एक स्पेक्ट चेक होगी और मैंने आइस्ट इसी लिए किया है ताक नहीं का देश़ भी जिसको कहा लए ना एक इंची टेप कहले हैं यह कुछ भी आइस केल जो है यह जो स्केल आप इस्वाल कर रहे हैं किया यह इनटर्नेशनल स्केल है तो इस बात पर कभी गौर किया अपने ने इसको अगर मैं इंटरनेशनल स्केल के मताबिक चेक करूं तो ये किस हद तक एकुरेट है इस बात पर कभी गौर किया आपने आप दो साथ साथ रख लें और वो आपस में नहीं मिलती आपस में क्यों नहीं मिलती क्योंकि उनकी मैनुफेक्टरिंग की क्वालिटी का फरक होगी तो मतलब इसका मतलब है कि जो स्केल जिससे आप नाप रहे हैं और वो स्केल जिससे वो नाप रहे वो एग्रीड नहीं थे वह एक चीज़ एक तरह से नहीं नाप रहे इसका मतलब है कि सिर्फ स्पेक नहीं लेनी थी बलकि आपने क्वालिटी रिक्वार्मेंट भी उठानी थी तिस सर आपको कितनी एक्वरिसी चाहिए कौन से स्केल पर ना पा जाए मुझे स्केल बता दें यह तो फिर किसी यह जो कानफ्लिक्ट है यह तो किसी और डिरेक्शन में चला जाएगा बिल्कुल नहीं जाएगा बात सुनेंगे तो यह बात समझ आजएगी कि हम सिर्फ रिक्वार्मेंट तीन फुट के उपर जा रहे हैं आपको जब तीन फुट रिक्वार्मेंट और यहां पर जो क्वालिटी जनली एक्सेप्टेबल है वो कहते हैं यार एक दो सुतर उत्र उत्र थले हो जाए कोई गाल नहीं मतलब एक से दो सुतर उपर नीचे हो भी जाए तो हम कहते हैं एक्सेप्टेबल है लोकली इस एक्सेप्टेबल बट जिसको मैं यह डिलिवर का टेबल बना रहे हैं दो सूतर प्लस माइनस का वो कहते हैं मैं यहीं दूआ कर सकता हूं कि आपको समझ आजेगी कि आप नहीं समझ रहे बात को कस्टमर किस चीज से ना परा है कस्टमर के जहन में क्या है वो इत जोसके जहन में एकवरेसी है एलिएसिट आपको मैंने का था रिक्वार्मेंट अलिशिटेशन आपको कस्टमर के दमाग से चीज़ें निकलवानी है जब requirement अलिस्टेशन हो रही है जब requirement गैदरिंग हो रही आधी बात ना सुने पूरी वात राइट से उसकत उसकत कि सर आपको कितनी एक कुरेसी चाहिए तीन फूर्ट तो हो जाएगा है वह उसके माइड हम उसके माईन में चाहिए तो यह जो होती है तो यह होती है इसे तो यह होती है quality क्वालिटी क्वालिटी इस फुटे के तहट या इस मेयर के तहट हम मेयर कर पाते हैं otherwise quality मेयर नहीं हो सकती जब मेरे पास ये पता है कि कस्टमर की acceptance point zero zero three millimeter plus minus है तो आप यकीन कीजिए इतनी accuracy का table बनाने के लिए आपको आम tools नहीं चाहिए आपको precision tools चाहिए और precision tools पे पैसे ज़्यादा लगते हैं वो tools भी महंगे होते हैं इसका मतलब है कि आपका काम महंगा होगा अगर आपने requirement शुरू में सब्सक्राइश होती है तो आप विड़ भी सही करते उसके हिसाब से करते हैं आपकी इसाब किसी अधक सही हो सकता है उसने उस टेबल को किसी ऐसी जगा पर fix करना हो कि जिसमें कोई एक सूटर या दो सूटर की गुझाइश ही नहीं आपकी बिल्कुल सही है आपको अपने पाइच बाकियों को भी समझाया होगा यूसफ साब की तरफ जाता हूं उपर कोकर शाव तरफ आप की तरफ हो थैंक्यू सर्फ ठैंक्यूरर कर रही है इस नहीं किस तरह आप सर आपने बता ढहीं कि उसको बना कि उसने रबड़ का दे दिया तो आप क्या कहते हैं आप यह कह रहे हैं कि यह सर जो है ना अच्छी पॉल्टी के लिए सर किसे कहते हैं सर आपको कन्फ्यूस कर रहे हैं कर एक मिनट खुदा का खौफ करें मैं एक रिकॉर्मन्ट की बात की है आप सरी रिकॉ werd मुठर बहे हैं उसकी जो टोलरेंश है वह उसके रखी है पॉईट जिर जिरी मिली मिली मिट्र jednak मैनस अब जो टेबल की मटेरियल है उसने का जी वुटन मटेरियल होगा और शीषम की लकड़ी होगी आप उस शीषम की लखड़ी के अंदर भी वेरिएशन हो सकती है कौन से वाला शीशम उसकी भी वो टॉलरंस बताएगा कि फलानी टाइप के शीशम से लेके फलानी टाइप के शीशम तक मुझे एकसेप्टेबल है इसके इलावा हुआ तो मैं एकसेप्ट नहीं करूँगा इसी तरह कलर की आप बात करेंगा आपने का जी वाइट कि ब्राइटनेस कितनी होगी इतनी ब्राइटनेस से इतनी ब्राइटनेस तक से एकसेप्टेबल है इसके इलावा एकसेप्टेबल नहीं होगा तो हर रिक्वार्मेंट हर रिक्वार्मेंट के पीछे क्वालिटी रिक्वार्मेंट होगी हर requirement की अपनी tolerance होगी तब वो पास होगा यह थोड़ी है कि आप इधर की बात उधर जोड़ दें अब रबल के साथ यह तो बड़ी ज्यात्की किया अपने जनाब क्यों जो सब्सक्राइब आप के रिकार्मेंट के साथ उसको आपने वह करना है क्या कि इनकी जो इससेशन है बिल्कुल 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 और कोफर साब जल्दी से आप आजें फिर एक और भी क्वेशन आया हुए क्यों इसको आपने यह हुआ एक्जैक्टी एक्जैक्टी वह में कादना है मैं रिवल होनी चाहिए सब्सक्राइब करें की चूपी प्रॉडक्ट होता है अगर वो का स्टमर के एक्स्पेक्टेशन को मीट करती है सब्सक्राइब करते हैं मुझे से इखतलाफ नहीं है लेकिन यह डिफिनेशन अदूरी है बलके घलत है एक तरह से जब तक आप कस्टमर सैटिस्पेक्शन बीच में नहीं लाएंगे कस्टमर रिक्वार्मन बीच में लाएंगे तब तक यह अदूरी है स्टैंडर्ड बात में आते हैं भाई एक आदमी कहता है भाई में जाए आई सो स्टैंडर्ड मुझे तो ऐसी चीज़ चाहिए है कस्टमर जो मंग रहा है उसको जब वो प्रोइड करते हैं वो खुष होता है आप उससे कहाँ नई जी मैं आपको यह को यह चिनए देता यह तो इंट्रेस्ट्रिंट्क्वा मैं मैं फोकात ही नहीं है यह नियुस्क्तिक्र हम वो मैंने आप उपर नहीं किया अच्छा अच्छा ओके मेरा ख्याल है काफी इस पांज पर डिसक्रेशन होगी लेकिन मुझे इस बात का यकीन है कि बहुत से लोगों के अभी भी शुकू को चुबाद जरूर होंगे क्योंकि यह टॉपिक ही ऐसा है इसके उपर इवन क्वाल दे इंटरस्टिंग पार्ट इस कि मैं नेचली बड़े अर्से से पढ़ा रहा हूँ मैं आपको यकीन करा हूँ कि मैंने यह अफ्जर्व किया कि यह जो इन है अपना पी एफ के जो कामरा में काम होता है जो लोग वहां से आते हैं वो इस पॉइंट को बहुत वाज़े तो पर समझते हैं मैं बात करता हूं तो वो फोरन क्या दें हि Cannon को यह ऐस게 होते हैं आप आपूर्यूंट क्वाजट्क और चालसले है प्राट आपड़ोंट्यूड को मैं 98 कॉप इन दोनों इन चीजों को समझनी के ज़ूर रहता है स्को प्शोब यूजर expectant से तालट अस अव को रखती है आखर में बैट के जब आप कहते हैं हाँ जी तीन फुट टेबल था था वुडन अपना शीशम की लकड़ी का था था फलाने चीज दी थी यह चेक लिस्ट होती है फंक्शन जी जो यूजर acceptance के लिए स्कोप रिडिडेशन के लिए नहीं जा सकती यही वजह है कि मैंने का जब deliverable आता है तो पहले quality control उसको इपरहमला करती है उसको inspect करती है अगर तो वो criteria पे quality के पूरा उतरता है तब तो acceptable है और वो क्या है सारे फीचर पूरे हैं कि नहीं यूजर अक्षप्टनस और कुछ भी नहीं हाँ मैं ये जरूर समझता हूँ कि अक्सर और्गनाजेशन में ये दोनों काम एकटे किये जाते हैं और इनको एक ही काम समझा जाता है जो किया तो जा सकता है लेकिन इसकी समझ आपको होनी चाहिए कि ये क्वालिटी वाला काम कर रहे है ये स्कोप वाला काम कर रहे है कन्फियन नहीं होनी चाहिए कि ये दोनों काम इनको बिलकुली आप गर्संबा नहीं बना सकते है लोग यूजर एक्सेप्टनस को कहते हैं quality test है मत अब अजीव किसम की बात है user acceptance कैसे quality test हो सकता है तो खेर anyways ये बड़ी detail वाली discussion है और मेरा उमीद है कि मैं कुछ थोड़ी बहुत sense prevail करवाई होगी मैंने क्या खेल है जी is it okay या अभी भी आपके दमाग में कोई सवालात jump मार रहे हैं ये जो point मैंने आपको clear किया ये अकसर किताबों में भी वाज़े तौर पे explained नहीं होता और अगर आप ये बात समझ गये हैं तो this is wonderful ओके जी ये सर आप ने कहा जलाल हैदर साब के जब आप chrome से connect होते हैं ओके ओके chrome से connect होते हैं ओके ओके सब्सक्राइब होते हैं तो explorer से आवाज नहीं आती हो सकता है कोई incompatibility का मसला हो आपका तो chrome तो बहतरीन option है इस काम के लिए इसका भी कोई मसला होगा internet explorer पे भी किया जा सकता होगा लेकिन मैंने चुक्छे इस्तमाल नहीं कर रहा इसलिए मुझे उसका पता नहीं है राइट जी अच्छा मैं उमीद करता हूं जी यह बात जो मैंने आपको समझाई है समझ आगी होगी यह मैंने आपको कहा फोकस किया मैंने का solution requirement असल आपका काम है वैसे तो requirement आप सारी चेक करेंगे लेकिन solution requirement आपका baby है यह आपने वो काम करना है तो functional requirement आपका scope जाहर करती है और non functional requirement आपकी quality जाहर करती है therefore these two things should be very well established और यह मैं कहां बात करें requirement gathering ये वकर requirement में ये दोनों चीज़ें वाज़े तो पर included होनी चाहिए अगर नहीं होंगी तो मसले कड़े होंगे जगड़े कड़े होंगे वाद में इसके बाद जनाब जब आप चीज़ बना लेते हैं तो जब हैंड़ करने की क्या requirements है मैंने जनाब एक system यहां पर बना लिया अब वो customer की site के उपर shift करना है install करना है फिर उसको training देनी है फिर उसको चलवाना है तो ये जो होती है transition and readiness की अलग requirements होती है वो भी अलग से लिखी होती है कि customer कहता जी आपने ये system मुझे turn की देना है या फलाने तरीके से जो भी contract में ह उसके मताबक transition और readiness की requirements अलग होती है फिर कुछ project की requirements है अब आप कहेंगे ये project तो हमने अभी किया ना solution के अंदर और quality भी हमने वहाँ पे कर दी ये दोनों अलग क्यों हैं तो यहाँ पर ये समझ दीजिए कि ये project requirements specific to your project नहीं है ये वो जो project governance का structure था organization के असूल क्या है project management के ह इसी तरह अगर आपकी organization ISO certified है या को quality का standard follow करती है तो उनकी organization की तरफ से जो project के उपर quality लगू की गई है वो quality की requirements है तो ये मत समझेगा कि functional requirements आपकी project requirements है और non-functional requirements आपकी quality requirements है ऐसी बात नहीं है project के अंदर functional requirements आपका scope या project है बिल्कुल मानता हूँ आपकी बात अंदर वो है और non-functional requirement आपकी quality है लेकिन overall project की guidance या requirement जो के project की organization की governance की तरफ से impose की गई है project और quality के हवाले से वो overall project governance और quality requirements या project requirements कहलाती है I hope कि ये point भी clear हो गया होगा कोई स्चक तो नहीं है जी इसके अंदर okay ये बड़ा important point था और ये जो subsequent slides है ये इन ही चीजों को जो मैंने अभी आप से बियान की है इनको explain करता है मिसाल के तोर पे वो कहता है business requirement these describe the higher level एक मन मैं ख़ला ये slide आपको नहीं आई okay these describe the higher level needs मोटी मोटी needs of the organization as a whole such as the business issue our opportunity and reasons why a project has been undertaken मतलब business requirements are relevant to the business case business need और business case और business purpose और business value ये उन चीजों से इसका तालुक है अगर ये तफसील नहीं है तफसील तो आगया हैगी ना stakeholder की requirement ये describe करती है कि stakeholder की need and expectations क्या है different stakeholders होंगे या different stakeholders के groups होंगे कुछ ये चाते होंगे कुछ वो चाते होंगे उनकी सब requirements करती करना ये एक काम है ये हो गया जी उसके बाद आपा लिए solution requirements में solution requirement ये वह चीज़ है जो मैंने का था product का scope वो कहता है describes features functions and characteristics of the product service are result that will be will meet the business and stakeholder requirements जो उपर वाली दो requirements थी business stakeholder requirements को पूरा करने के लिए मुझे कौन-कौन से functions और features product के बराने पढ़ेंगे ठीक हो कि जी solution requirement are further grouped into functional and non-functional जो मैंने आपको explain किया ये functional requirement जो है वो उसकी scope related है और non-functional उसकी quality related है functional को देख लीजिए functional requirement को कह रहा है it describes the behavior of the product examples include actions processes data interactions that the product should execute but the functionality of the product product करेगी क्या ठीक है आप कहते हैं जी मेरा फून जो है उसकी आवाद उन्ची होनी चाहिए तो वो उची होगी आप स्वाल ये पैदा होता है कि कितनी उची होगी वह हम आपको non-functional requirement बताएगी non-functional requirement supplement functional requirement समझा ही बात आपको कि this scope requirement है यह हमेशा followed by quality requirement होती है बगार quality के कोई scope की requirement या functional requirement पूरी नहीं हो सकती every functional requirement has a non-functional supplement and it describes the environmental conditions are qualities core कीजिये का लफस qualities required for the product to be effective for example reliability उसकी क्या हो security क्या हो performance safety ये उस एक feature की बात हो रही है हम जब पढ़ते हैं ना अपनी किताबों में quality तो हम कहते हैं जी reliability security performance ये quality requirements है भाई खुदा का खौफ करें ये अलग से requirement नहीं है ये उसी function या उसी feature के अंगर उसकी reliability की बात हो रही है उसकी security की बात हो रही है उसकी performance की बात हो रही है I hope you understand this point तो ये मैंने आपको कहा था रहा कि quality की किताबों में पढ़के भी अकसर चीज़ें समझ नहीं आती जब आप उस perspective में नहीं सोच रहे उसको उस तरह से नहीं देख रहे तो आपको वो चीज़ समझ नहीं आती तो ये बेशक लिखा होगा ये ये चीज़ें जो है ये quality requirements होती है लेकिन जैसे आपने का रहा है कि जी वो अच्छा होना चाहिए table मतलब जबरदस्त होना चाहिए अब जबरदस्त को explain भी तो कर रहे हैं कितना की जबरदस्त आपको चाहिए table तो ये हैं जना आप 9.5 इसके बाद आप आजाए ये transition में transition readiness requirement जैसे मैंने का कि जब shifting करनी है they describe temporary capabilities such as data conversion करना पड़ सकता है लोगों की training requirements हो सकती है needed to transition from current as state to the desired future state मतलब customer के हवाले हम करके जारे है change transition के तुरू इस project से पहले कोई और status था उस organization का अब हम उसको एक नहा तरीका के उपर एक नहा तरीका दे के जा रहे हैं तो ये change transition हो रही है पर as is status से लेके future status के अंदर इस transition की क्या requirements लोगों को training देनी है कोई और इस आपकताब करना है तो ये होगी transition की requirements ये describe करता है actions processes or other conditions the project needs to meet मिसाल के तौर पे milestones की dates होनी चाहिए contractual obligations पूरी होनी चाहिए constraints को जो भी कोई साब कताव है जो हम generally project management चीज़ें पढ़ते हैं ये वह requirements है ठीक है but these are not exactly product related these are project related फिर आगी quality requirement ये भी वह असूल है जो wider principles है these capture any condition are criteria needed to validate the successful completion of a project deliverable मतलब वो जो हमने non-functional respects बनाई थी उनको कैसे test किया जाएगा ये है quality requirement ये according to whatever system are you following in your organization ISO को follow करें किसी और को follow करें उसके मताबक अपना quality requirement established करेंगे कि हम इसको कैसे test कैसे करेंगे certified कैसे करेंगे value date कैसे करेंगे वगएर होगा तो ये जनाब आपकी requirements की बात होगी सारी requirements मैंने आपको explain कर दी फिर आ जाती है requirement traceability matrix मैंने आपको बताया था कि requirement हर requirement को बकाइदा trace करने का mechanism होना चाहिए ये requirement आई कहां से क्यों आई कौन से business हमारी business objective को या वो target कर रही है क्यों ये जरूरी है organization के लिए ये इसका backwards connection है forward connection है इस requirement को पूरा करने के लिए product scope में क्या डाला गया कौन सी activities होंगी जिससे requirement पूरी होगी इस requirement को पूरा करने से क्या चीज़ बनेगी तो ये ये पूरा thread बन जाता है right from origination till the requirement is fulfilled and it comes out as a product तो मतलब ये है कि इस सारे को trace करने का कोई mechanism होना चाहिए the requirement traceability matrix is a grid या एक matrix या वक्षीट समझ दीजिए that links project requirements from their origin to the deliverables that satisfy them ये बात है जो मैंने अभी आप से की the implementation of a requirement traceability metric helps ensure that each requirement adds business value अगर आपको ये लगे कि कोई requirement जो है वो business value add नहीं कर रही या वो आपके business objectives को पूरा नहीं कर रही तो it is लमाए फिक्रिया है कि आप सोचें का या यह requirement फिर हम पूरी क्यों कर रहे है ऐसी क्या क्या क्यामत आ गई है कि इस requirement को पूरा करना जरूरी है हो सकता है कि यह requirement अब जरूरी ही न रही हो go back and check with the stakeholder कि जनाब यह requirement से तो को बिजनस वैल्यू नहीं आ रही है आपने यह requirement क्यों दी थी को कि अगर उस उकद तो इसकी वैल्यू थी अब नहीं है अब नहीं है तो इसकी जरूरत भी नहीं होगी इसलिए क्या हम इस requirement को निकाल सकते हैं तो ऐसा हो सकता है कि यह requirement बदल जाएं त्रूर्वडी लाइप फी प्रजिट प्रजट रकरमेंट रवेर्मेट्स रवेर्मेट्स के लिए व्यूर्मेटिट तूल को ट्रेस के साथ क्या सुलूख रवा रखना है इस तूर्वाइब वांद जोवाम इनन त्रुट्र रिप of the project मतलब requirement को follow करते रहे follow करते रहे जब तक कि पाया तक्मील तक नहीं पहुंच दी और अगर बीच में कहीं change होती है तो उसके हिसाब से आपको adjustments करनी पड़ेंगी हो सकता है change request move करनी पड़े और उसकी वज़ा से बहुत सी चीज़ें project के plan में और documents में change करनी होंगी finally it provides a structure for managing change to the project product scope बड़ी important बात इसने कर दिया यहां पर उसने कहा एक तरीका कार आपको दे दिया कि अगर product का scope तबदील करना है तो उसका क्या तरीका कार होगा change करने का तरीका product में अगर कोई change आनी है product के scope में उसको कैसे इंप्लिमेंट किया जाएगा that would be through this requirement traceability matrix जैसा कि अभी हमने discuss किया इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हो सकती है इसके अंदर linkages to the business need opportunities goals and objectives हो सकते है linkages to the project objective हो सकते है linkages to the project scope and WBS deliverables हो सकते है product design इसे effect हो सकता है product development के साथ link हो सकता है testing strategy जो quality के वाले से हम करते हैं and test scenarios क्या होंगे high level requirement and more detailed requirement तो यह वह चीज़ें हैं जो इस matrix को जिनको address करेगा ओके यह matrix how does it look like हर हर attribute है requirements का उसका एक बकाइदा आप table बना लें उसमें बकाइदा आप नंबर दें हर requirement को एक unique number दें उसका एक नाम रखें उसको उसका rational provide करें उसके owner का नाम दें source कहां से यह requirement originate हुई उसका नाम दें priority दें वर्जन दें current status उसका क्या है status date उसकी क्या है तो यह एक पुरा log बन जाएगा यह चीजें और इसके इलावा additional attributes to ensure और भी डाले जा सकते हैं attribute मिसाल के तौर पर यह requirement कितनी stable है यह कितनी complex है इसका acceptance criteria क्या है एक example के तौर पर यह आपके सामने अभी आजाएगी screen के उपर एक example है traceability matrix की मगर फिर यहाँ example खास तौर पर लिखा हुए है यह कतन ना समझेंगे यह वह वह वाहिद तरीका है जिससे traceability matrix बन सकते हैं but this is a good way of doing it you can create your own format PMI does not suggest any format यह सरफ example के तौर पर आपको दिया हुए है इसमें उसने एक site के उपर requirements दी हुई है फिर इनकी सब requirements बनाई हुई है उनको बकाइदा numbering दी हुई है फिर उस requirement का नाम लिखा जाएगा description brief brief description लिखी जाएगी फिर लिखा जाएगा यह कौन सी business need opportunity goals objective को satisfy कर रही है फिर लिखा जाएगा project objective कौन सा वाला चीव कर रही है WBS के कौन से वाले element को यह link कर रही है product design जो है वो कौन से वाले pace का impact जा रहा है product development और even इस requirement को test आखर में कैसे किया जाएगा यह और इसके अलावा और भी fields हो सकते हैं अगर आप और ज़्यादा enhance को करना चाहें मगर यह कि this is how you are going to be able to follow upon the requirements के वैदर रखेंट में रखेंगा requirement वदल दी रहती है throughout the life of the project और उसके हिसाब से product scope effect होगा क्योंकि requirement का तालुक प्रॉडक्ट से है तो product का scope disturb होगा अभी हम आगे पढ़ेंगे develop scope के अंदर के requirements से product scope कैसे बनता है product scope से प्रॉडक्ट कैसे बनता है उससे life cycle कैसे बनती है उस तरह आगे की तरफ हम चले मगर जहां तक requirements का तालुक था तो हमने काफी सेर हासिल गुफ्तगू इसके उपर कर लिए एनी question सो फार जी जी जनाब आर वी ओल सैटिस्फाइड अबॉट इट कोई शक कोई शुबा यह जो बाते मैंने आप से की है इसका फाइदा बुनियादी तोर पर यह दे एक तो खैर एक recording तो मिली जाएगी उससे आप दोबारा भी सुन सकते हैं सारी discussion लेकिन जब आप इन slide ओं को अलग से पढ़ेंगे अगर आपने मेरा lecture और से सुना हुआ है तो यह जब आप किताब से पढ़ेंगे तो टेक्स पढ़ते हैं लेकिन उस सुरत में शायद आप किताब से वो मतलब अख़द नहीं कर पाएंगे so that was the point anyway if there are more questions on this topic let us move on to the next topic and अगला process हमारा है define scope जब requirements हम establish कर लेते हैं तो उनकी बुनियात की उपर हम फिर product का analysis करते हैं और हम product का analysis करने का मतलब यह होता है कि हम कहते हैं कि अच्छा इन रिक्वार्मेंट्स के तहत चीज़ें बनानी हैं तो product के functions and features क्या होंगे exactly उनको हम product के scope में डाल देते हैं मतलब वही requirement जो approved हो चुकी है वो अब मेरा product scope बन जाएंगी और फिर और इसके लिए मैं proper product analysis करूँगा ठीक है जी उसके बाद मैं इन requirement जब इस्टेबलिश हो जाएंगी product scope इस्टेबलिश हो जाएगा तो मैं इस से फिर अगली बंदा hire करके उससे बनवाऊं या मैं outsource कर दूँ और किसी ठेकेदार से बनवाऊं मिरपा देखें कुरसी बनाने के विए चार तरीके हैं इससे भी जादा हो सकते हैं इन सारे तरीकों को evaluate करें कि इन में से cost benefit analysis के साब से which is most appropriate और फिर जो भी most appropriate तरीका है उसको चुनने लेकिन scope define scope के अंदर आपको वो सारा argument देना पड़ेगा तब आपका define scope properly होगा और जब आपने ये approach select कर ली अगला step आप ये करते हैं कि अच्छा जी मैंने कहा कि मैं इसके लिए बंदा hire करूंगा और उससे ये table बनवाऊंगा तो अब आपकी activity इस हिसाब से हो जाएंगी ये बंदा का काम define हो जाएगा तो एक approach बन जाती है आपकी और इस approach में काम करने के लिए मैं कहता हूँ कि अच्छा खेर अभी detailed activities तो बाद में आएंगी लेकिन इस approach के तहत काम करने के लिए मुझे अपने project को किन बड़े बड़े हिस्सों में बांट लेना चाहिए किन मरहलों में बां अपनाइस करके देना मोबिलाइस करके देना उसके बाद हो गया उसका कुरसी का construction work बनाने का काम चुरू हो गया उसके बाद उसकी जनाब वो paint shand करना अपना polish polish करना या जो भी उसकी finishing करना और उसके बाद उसकी transition का भी हो सकता है आप यह रख लें तो यह चार पांच phases में चार पांच मरलों में आप ये काम करना पसंद करेंगे यहां पर life cycle select हो जाना ज़रूरी है define scope के अंदर आप life cycle define कर देते हैं अपनी approach development approach भी define कर देते हैं life cycle भी define कर देते हैं और यहां तक आपको deliverable तो आपने पहले define कर दिया product scope में and deliverable क्या होगा and product क्या होगा और उसकी specs क्य होगी और उसकी जिमेदारी किसकी होगी और उसमें test cases क्या होगे यह सब मैं पहले बात कर चुक हूँ requirement disability metric में यह सब आपने बता दिया अब आप क्या करें कि हर phase के end पे क्या निकल लेगा क्या deliver होगा उसकी भी जिमेदारियां और उसकी specs और यह सब कहीं लिखके रख ले कि आपने phase 1 के end पर यह होना चाहिए phase 2 के end पर यह होना चाहिए 3 के end पर 4 के end पर 5 के end पर और अल्टिमेटली अब आपने phases be defined कर दिए इतना काम काफी है scope statement के लिए इतना काम काफी है define scope का मतलब है you are trying to develop a scope statement and this is exactly what you said कि हम एक चीज़े समाल करते है scope of work बन्यादी तोर पे that is a scope statement you are trying to create the plan scope management is the process sorry define scope is the process which creates the scope statement and जो बाते मैंने आपको बताई है यह उसमें शामिल होती है सारी की सारी तो this is how it is done इसके अलावा और भी हम इसमें चीज़ें डाल सकते हैं मतलब कि लाज़ी बाद है जब details को बना लिया तो फिर इसके अंदर हम constraints हैं आपकी assumptions हैं वो भी आएंगी लेकिन जो assumptions और constraints हमें charter के level पर या इससे पिछले किसी level पर पताती है यह अब उससे ज़्यादा त और भी चीज़ें रिस्क भी कुछ होंगे मोटे stakeholder भी बढ़ेंगे इस तीके के साथ आप इतनी तफसील में जाएंगे तो वो सब चीज़ों पर असर पढ़ेगा so define scope का जो process है यह एक detailed description of the project and product इसका मकसद है मतलब product scope और project scope को establish करना बुरियादी दौर पर इसका मकसद है और इसका benefit यह है कि यह describe कर देता है आपको product service जो भी चीज़ बननी है और उसका acceptance criteria खास दौर पर क्योंकि जहां तक product का तालुक है acceptance criteria test cases क्या होंगे क्या चीज़ condition पूरी होगी तो हम मानेंगे कि यह चीज़ पाया तकमील पे पहुँच गई इससे मुझे एक और चीज़ जाद ही मैं एक और वीडियो देख रहा था किसी एक trainer है को पाकिस्तान कई और उसने मैंने का यार सुनता हूं यह क्या कह रहा है तो वो project को define कर रहा था और मैं पहले उससे बड़ा impress हुआ कि जबर्दस बात कर रहा है और ठीक बोल रहा है अच का खुदा दा खौफ कर भाई उसने कहा है product service our result तो यह आपके project का result आपका project का जो end product है या deliverable है वो product की सुरत में भी निकल सकता है वो किसी service की सुरत में भी निकल सकता है और result की सुरत में भी निकल सकता है यह तीनों चीज़ें एकटी जोड़ के नहीं बोलनी है तो मतलब बड़े बड़े लोग जो PMP हैं भी वो भी कई बार गलत बात करते हैं उनको नहीं समझ आई होती उनको लेकिन मेरी कोशिश यह होगी, कि आप PMP करें या ना करें, लेकिन conceptually you have to be strong, आपको चीज समझ आनी चाहिए, आप किसी को defend तो कर सकें, अगले से जाके लड़त हो सकें, कि भाईजान यह ऐसे नहीं होता, यह आप गलत कह रहें, तो कहने का मक्सद यह है, कि you should be confident about your knowledge, और यह जो मैं आपको बता रहा हूँ, हो सकता है, मैं भी कहीं घलत हूँ, ऐसी बात नहीं है, कि मैं जो कहता हूँ, विल्कुल सही कहता हूँ, कभी-कभी slip of tongue भी हो जाती है, कभी-कभी कोई, मुझे knowledge नहीं भी होगा किसी चीज का, और मैं हो सकता है, कि हम भॉंगी मार जाँ, ले लेकिन फिर भी, आप कोशिश करें, कि जो कुछी चीजें इसमें से अखस कर सकते हैं, उसको इस्तमाल में भी लाएं, बहले वो एक्जाम पास करने के लिए है, या practical life में प्रोजेक्स करने के लिए है, डिफाइन स्कोप का जो प्रोसस है, इसके अंदर वही चार्टर, वह और फिर आपका जो अभी पिछला स्टेप आपने के लिए, यह तीन चार जगें हैं, जहां पर चार्टर होता है, इसके बाद, चूँकर यहां से तो स्कोप स्टेट्मेंट बन के निकल जाएगी न, यह आखर में आउटपूट से निकल रही है, आइंदा स्कोप स्टेट् जबकिये जब रिक्वार्मेंट कोलेक्ट करनी थी, तो हमें दोनों चीज़ें चाहिए थी, स्कोप में प्लैन भी चाहिए था, रिक्वार्मेंट में प्लैन भी चाहिए था, कि दोनों में गाइडनस दी हुई है, रिक्वार्मेंट के हवाले से, लेकिन जहां तक स्कोप क से के हवाले से है तो वो वो गाइडेंस सारी स्कोप में पैन में दी हुई है तो स्कोप मैं मुझे कंसर्ण करता है सिर्फ यहां पर और कुछ नहीं चाहिए और डॉकुमेंट्स में से अब लाजमी बात है कि मैंने यहां पर कुछ आगे पर दर भी बनानी है लेकिन जो अब तक बन चुकी हैं उनका रिजिस्टर या लॉग मेरे पास होना चाहिए रिक्वार्मेंट्स की जो डॉक्मेंटेशन पहले से बनी हुई है मतलब क्लेक्ट रिक्वार्मेंट्स से अपने कठी की थी वह मुझे मिले ताकि मैं हो सकता है उसे कोई इन्हांस करूं इस हैं आल्टरनेटिव और कीजिएगा कि यह वही हैं जो मैं आप से कह रहा था कि आप्रोच आपकी क्या होगी क्या अविलेबल कुर्सी खुद बनानी है बाहर से बनवानी है बनी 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 इस तरह से फिर आप डिसीन मेकिंग भी यहां इस्तेमाल करते हैं मल्टी क्रेटिय से डिसीन वोगी हैं यह विरियस को तो उनको आप मुख्तलिफ यचिज्ज दे कर वेटिड अवरिज निकल के कंपेर करते हैं कि कॉन से बाली आपिटर है कौन सी काम बहतर है वगडर वह फिर आप इंट्र-परसों आपको फिसीलिटेशन में बहुत आला होना चाहिए जो manager है वो इस काम को करवाने के लिए बहुत जबरदस्त दिए के साथ इसको handle करे meetings इसमें होंगी और हम meetings के उपर पहले बात काफी सारी कर चुके नतीजह तन project scope statement is a major output coming out वे इसके लावा और बहुत सी चीज़ें project documents में update होती है जिसमें वो assumptions log थी वो भी requirement document भी update हो सकता है traceability matrix भी update हो सकता है उसी की रौशनी में और stakeholder register भी update हो सकता है यहां पर define scope करते हैं हमें हो सकता है नए stakeholders identify हो और वो होते रहते हैं stakeholder तो continuous process है तो stakeholder register update होता रहता है तो यह तो है जना इसका chart और जहां तक इसके flow की बात है तो flow में भी कोई इतनी बड़ी complication नहीं है जो चीज़ें बन रही है input हो रही है वो कहां कहां से आ रही है हमें बड़ा वाज़ें पता है project documents है project क्या कहते है management plan से कुछ चीज़ें रही है charter develop charter से आ रहा है और बाकी दो चीज़ें आपको organization से आती है यह तो हमें conventionally भी पता है यह सब चीज़ें जो यह बनाता है the interesting part is all of them go into the project document but the major output is the project scope statement जो के बाद में जाके अगले step में जाके जब हम WBS बनाएंगे scope baseline करेंगे this scope statement will become part of the scope baseline यह इतना important document है ultimately जब scope baseline होनी है तो यह उसका part बन जाएगा लेकिन for the time being it is being sent to project documents और इसके लावा जो जीज़ें update हमने की है वो भी update होके project documents में जा रही है यह जनाब कहानी थी अब इसको हम briefly देख लेते हैं कि text में क्या इसने लिखा हुआ है since all the requirements identified and collect requirements may not be included in the project बड़ी important बात है और यह मैं आपको वैसे कह भी चुका हूँ कि यह थोड़ी है कि जितनी requirements आपको अच्छी बुरी खायशाद आई है सब को आपने पूरा करने का take out आया हुए है सारी include नहीं हूँ define scope process में we select the final project requirements from the requirement documentation developed during the collect requirement process उन्में से हम चुनते हैं और चुनना खाली इतना असान काम नहीं है हम बलके agree करवाते हैं stakeholder के साथ बहस करते हैं discuss करते हैं और उनको agree करवाते हैं कि यह आपकी requirement तो बड़ी यह आप वापिस ले लें यह requirement तो project से relate नहीं करती है यह अगर कोई अच्छी requirement है तो हम उनसे discuss करके उसको डिलवाने की कोशिश करते हैं यह चीज हम फिर उसके बाद चुनी हुई requirement से कटी हो जाती है उनका product scope बन जाता है फिर हम उसकी रॉष्णी में अपने project scope भी develop करते हैं preparation of a detailed project scope statement builds upon the major deliverables अब वो major deliverables कहां है सबसे बड़ा deliverable आपका end product जो कि product के scope ने बता दिया आपको फिर product जब अपने define scope करना है यहां आपको phases के भी deliverables पता होने चाहिए वो भी major deliverables है assumptions पता होनी चाहिए constraints पता होने चाहिए during project planning the project scope is defined and described with greater specificity as more information about the project is known although हमें जतना पता है हम उसकी रॉष्णी में scope statement बना लेते हैं और scope stand बहुत important document है और अगर यह change हुआ तो पूरे project के अंदर सारी planning में जलजला आने का इमकान है मगर फिर भी इस बात की गुझाइश बाकी रहती है के scope में भी तबदिलिया होने का chance हमेशा रहेगा और अगर कभी भी कोई तबदिलिया आई तो उसको proper change control के procedure के तहर चेंज request के साथ handle किया जाएगा existing risks, assumptions, concerns are analyzed जो हमें अभी तक दिये गए हैं business case में चार्टर में इधर उजद से हमें जितने भी assumptions मिली हैं, risk मिले हैं या concerns बताए गए हैं हम उनको analyze करेंगे और देखेंगे कि क्या यह हम पे लागू हैं या कि यह complete हैं या इनको फजीद work करने की जरूरत है और अगर मजीद कुछ चीजें हमें नजर आती हैं तो हम उसमें add भी करेंगे लेकिन as far as these things are concerned they will also keep grooming assumptions भी बढ़ेंगी अभी तो हमने detailed planning करनी है न तो assumption नहीं भी आएंगी नए risk भी सामने आएंगे and so on and so forth तो अभी detailed planning में जब हम जाएंगे बाटी चीजों की तो यह सब चीजें और ज्यादा खुल के describe हो जाएंगे define scope process can be highly iterative क्योंकि मैंने आपको बताया कि इसमें बार-बार changes आती है इन iterative life cycle projects a high level vision जहां पे scope stable नहीं हो तो वहां पर stable नहीं होगा तो वो तो हमें conventional तरीके के साथ नहीं कर सकते हमें तो agile में iterative तरीके में जाना पड़ेगा तो करते हैं high level vision ले लिया जाता है और उसके specific portion of project शुरू करते हैं iteration शुरू करते हैं और फिर iteration by iteration planning करते जाते हैं बट तब detailed scope is determined one iteration at a time हर iteration का detail निकाली जाती है अगली iteration की उस iteration में देखी जाएगी and the detailed planning for the next iteration is carried out as work progresses on the current project scope and deliverables यह भी हो क्या जी तो यह फिर वही बाते हैं जना आप charter यह input की वाली चीज़ें आगी सारी की सारी फिर यह आपकी सारे टूल्स आगे जो आप पहले ही पढ़ तुके हैं फिर आपके टूल्स में हम alternative analysis की बात की थी product analysis भी होता है जब product को हम thoroughly analyze करते हैं कि कैसे कैसे अगर एक आदमी को product की समझ नहीं है क्या बनाना है तो उसके alternatives कैसे लाएगा तो product को thoroughly analyze किया जाता है can be used to define products and services it includes asking questions about a product or service and forming answers to describe the use characteristic and other relevant aspects of what is going to be delivered each application area has one or more generally accepted method for translating high-level product or service description into meaningful deliverables requirements are captured at a high level and decomposed to the level of detail needed to design the final product हम उस हद तक उसे तोड़ते हैं जहां आपके लिए comfortable हो जाता है उसके उपर काम करना product analysis में हम product breakdown भी बनाते हैं कि अच्छा ये car बनानी है car के इतने portions होंगे उनके हर portion के अंदर क्या क्या होगा requirements को analyze किया जाता है systems को analyze किया जाता है system engineering का इस्तमाल है value analysis होता है value engineering ये बहुत सी terminology है जो product analysis के हवाले से इस्तमाल होती है outputs में आ जाएं तो हमारा major output है की output जो है वो की scope statement है तो project scope statement is the description of project scope major deliverables assumptions and consents project scope statement documents the entire scope including product project and product scope it describes the project deliverables in detail in detail ठीक है जी मैं यह नहीं कहला है कि हर deliverable मतलब जो मोटे मोटे deliverables हैं वो कमसकम उनकी testing criteria acceptance criteria उनकी specs उनके और उनकी रिमेदारी किसके उपर है यह define कर दिया जाता है all major deliverables तो यहां तक हमने scope में कर देना है और इसके बाद फिर हम आगे अगले step में जाएंगे तो इसको breakdown करें इसको ब्रेक्डाउन करें इसको प्रोवाइज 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 स्टेक होल्डर्स बहुत important point है कि जो भी understanding हमने develop की है यह जो आपके stakeholders हैं उनको भी समझा दें नहीं तो वो बेवकूफों की तरह मूँ ताकते रहेंगे कि यह पता नहीं क्या कर रहें तो उनको भी इतना ही wise कर देना उनको अपने साथ लेके चलें यह stakeholder आपके लिए बहुत important है यह आपका साथ देंगे आपके सपाई बन देंगे अगर आपने इनको साथ रखा नहीं तो यह दुश्वन फौज साबित होंगे यह आपके काम में रोडेट का देंगे इसलिए stakeholders को पहले भी आपने consult किया था उनको identify किया analyze किया फिर उनसे requirements उठाइए अब उनको बताएं और उनको involve रखें कि यह यह requirements पिक हो गई है और ऐसे काम होगा और यह plan हम ऐसे कर रहे हैं it enables the project team to perform more detailed planning guides the project team work during execution provides the baseline for evaluating whether request for change are additional worker contained within or outside of the project boundary तो मतब project की हदूद वाज़े हो गई और इन हदूद के अंदर अंदर क्या क्या किया जा सकता है यह यहाँ पर defining degree and level of detail to which the project scope statement defines the work that will be performed and the work that is excluded जिसको इन चीदों को हम कहते हैं in scope and out of scope can help determine how well the project management team can control overall project scope अगर आप अंदाजा कीजिए सिर्फ project manager ही को नहीं बलके सारी team को और सारे stakeholders को अगर यह बात वाज़े है कि क्या हो रहा है कैसे हो रहा है और वो convinced है कि कोई जगड़ा ही नहीं खत्म हो जगड़ा ही खत्म हो जाता है विसाल के तौर पर अगर आपकी पूरी class जो है वो convinced है कि हम यह चीज़ सही समझ रहे हैं तो फिर तो जगड़ा खत्म हो गया at the same time अगर किसी का query हो question औरन आप से question करते हैं और करना भी चाहिए क्योंकि अगर आप नहीं करेंगे तो वो चीज़ unclear रह जाएगी इसी तरी के साथ scope statement में आप इन लोगों का involve होना जरूरी है detail scope statement either directly are by reference to other documents includes the scope description इसमें deliverables भी वाज़े तोर पर define किये जाते हैं major deliverables खास तोर पर end product और फिर जो बीच में में जो milestone के उपर चीज़ें चीव होनी है acceptance criteria हर एक क्या होगा वो जिसको हमने का कि वो test क्या है कैसे पता चलेगा कि यह चीज़ पास हो गई है कि नहीं होई है और project में क्या चीज़ें include नहीं करनी exclusions कौन सी है जिनके परहेज करना है तो यह जनाब यह उन्हीं चीज़ों को उसने explain किया हुआ है रखलेश को skip करते हैं project scope statement में क्याते हैं although the project charter and the project scope statement are sometimes perceived as containing a certain degree of redundancy मतब दोनों में generally heading एक जैसी है मतब although charter is a shorter document it is a authorization लेकिन उसके अंदर भी मुम्किन है heading of products scope project scope और यह वो सब कुछ लेकिन वहाँ पर perception कुछ और है वहाँ पर समझ उस अद तक नहीं है वहाँ मोटा मोटा हमने कह दिया कि सब्सक्राइब प्रोडर का जिस मोटा लेकि जिप तफीर इसको बनता है सबसे ज्यादा दफिरिज को वो स्कोप सिटमें बनता है तो बेशक इनकी हैदेंग एक जैसी हो लेकिन जो लेवल ऑव तीटेल है वह ज्यादा है स्कोप स्टेटमेंट का तो डिग्री शर्टन डिग्री ओफ रिडेंडेंटी तो बिजग है लेकिन देयर डिफरेंट इन लेवल अव डिटेल इन इच प्रोजेक्ट चार्टर कंटेंज हाई-लेवल मोटी-मोटी इंफोरमिश्ट वाइल दसकोप स्टेट्मेंट कंटेंज डिटेल डिस्क्रिप्शन अब दसकोप इस कंपोनेंट साथ फिर वो जैसे हमने पहले भी का यह तो प्रोग्रेसिवली इरेबरेट भी होते रहेंगे और इनमें सब्दिरी भी आ सकती है तो की एलिमेंट्स जो चार्टर के और स्कोप के हैं आल्दो डॉन्ट लाइक इस चार्ट वेरी मच प्योज स् देखने में यह लगता है स्कोप छोटा सा डॉकुमेंट है और चार्टर कोई बहुत बड़ इसके बिल्कूल लेकिन उसने मेजर एडिंग सी बात की उसने गाटरं परफसी बताओ मेजेरिवल प्रॉजक्ट के अब्जेक्टिव्स बताओ हाई लैवल रिक्वार्मंस का है हाई लेवल आप देख सकते हैं जो भी चीज़ें इसमें हाई लेवल हैं हाई लेवल प्रॉजेक्ट की डिस्क्रिप्शन मोटी मोटी बता दें मोटे मोटे रिस्क बता दें मोटे मोटे रिस्क बता दें मोटे मोटे उन स्केजूल कर कोई पॉइंट्स हैं आपने को डाइम बना रहें चार्टर को एक डेट सब्सक्राइब होता है उसमें ये सारी बातें कंसाइज करके डालनी है ऑन दी अधर हैंड स्कोप स्टेट्मेंट के एडिटेल डॉक्मेंट डिस कुट भी मल्टिपल पेजिज जो पचासाइब सब्सक्राइब हो सकते हैं कोई फरक नहीं राइट जी अभी हम आ गए क्रियेट डॉब्यू बीएस के उपर और इससे पेशतर कि मैं डॉब्यू बीएस के उपर जाहूं आपके क्वेस्टिन हैं तो मुझे बता दीजिए स्कोप स्टेट्मेंट के हवाले से स्कोप स्टेट्मेंट में हमने काफी बात्चित की है पहले भी एक चीज़ की मुझे खुशी है आज थोड़ा सा नंबर हमारा बड़ा है लगता है कुछ नए लोग जोन्होंने कल नहीं क्लास में ते आ जाये हैं तोहीद साब आप कुछ कहना चाहरे हैं हम बात करते हैं हम पास project scope होता है और यहां पी हमें project scope statement तो जब आप statement की बात करते हैं तो क्या यह इस तरह है कोई मेशन टाइप या विजन जो फिक रफिस तरह है यह लगीन इसमें detail और होता है आप और को होता है कि इस वॉच्छे में क्या क्या चीज़ का और होने एकां से डिलेवरेवल है या रचवराइव सब्सक्राइब होता है वाद तो कि नटाट मैं ने ने इस अ क्मप्लीट सब्सक्राइब कि इसके अंदर प्रॉज डिएंड होता है इसमें फोड़ू को भी डिवाइंड होता है और भी दस चीजुछी तुर like three or four lines statement it will have all the complete requirement वो चीज होती है सब जो मैंने पहले डिफाइन किया statement of work एक चीज होती है जब आप कोई चीज ठेके बे किसी को देना चाहें ये procurement का subject है जब आप किसी को कोई चीज ठेके बे देना चाहें तो जो आप एक statement बनाते हैं जो काम आप किसी को सोंपना चाह रहे हैं उसके बारे में एक जो brief statement बनाई जाती है उसको कहते है statement of work उसकी बन्याद के उपर फिर आप RFP वगरा डिवलब करते हैं उसी की बन्याद के उपर आप invitation फर्बिड करते हैं और फिर उसी मतलब procurement की बन्याद statement of work पर तो sow normally is associated with statement of work और आम तौर पे आप लोग जो इस्तेमाल कर रहे हैं मुझे देखने में आया है कि आप sow scope of work को कह रहे होते हैं जो के मेरी नजर में दर असल scope statement है वह statement of work नहीं है वह scope of work नहीं है वह statement scope statement but anyways I don't contest with the terminology आप जो भी terminology इस्तेमाल करें अगर काम सही करने हैं तो fine बस इस इस ओके कि सर और भी इदर किसी ने हाथक्रा किया था जी प्लीज रेजेंड कि मैं भूल गया हूं किसने उमर ने किया था ओमर ने कि जी उमर सब्सक्राइब करना था मैं अभी जॉइन किया है वो एक के बाद एक कॉल मीटिंग तो यह थोड़ा सा एक अने एक्सपेक्टिड चैलेंज आ गया था जी मैं बिल्कुल समझता हूं जी आप मैं वजी साब नहीं कावी दिनों से जबकि वह बहुत active member हैं और बहुत अच्छा जी मेरा थोड़ी सी ब्रेक कर लीजिए को पांच एक मिनट की पिर हम चलते हैं आगे क्रेट व्लूपीस की तरव सो विल मीट आपर फाइब मिनट्स थैंक यू कि कि अच्छा कर दो का राइब मिनट्स थैंक यू झाल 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 आप लोग हैं सारे लोग प्रेजेंट हैं जी लोग तो प्रेजेंट हैं जी आगे शुरू करते हैं अगला जो है वो काफी इंट्रस्टेंग है पोर्शन और क्रियेट डव्यू यह जो हमने स्कॉप स्टेट्मेंट बना लियाना आप यूं समझिए जी नासर साव कुछ कहना चाहरे हैं जी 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 नाव कोप स्टेट्मेंट और स्टेट्मेंट अफ वर्क जी ठोड़ी इसमें क्लेरिफिकेशन दीजेगा सर्ट स्टेट्मेंट और की टर्मनालजी क्योंकि अब अब प्रॉजेक्ट मैनेजर को प्रॉजेक्ट मिलता है अच इसाइन हुआ हूँआ कॉंट्रेक्ट हुआ हूँआ तो स्टेट्मेंट अवर्क से उसका outsource करवाना है उसकी जो एक brief statement लिखी जाती है जो ठेके बे देना है काम उसकी जो brief statement लिखी जाती है उसको कहते है statement of work उस brief statement की बुनियाद पर फिर हम procurement documents बनाते हैं जिसमें RFP ये वो सारी चीज़ें आती हैं फिर उसकी उपर बिड़ आती हैं फिर आप उसी के मताबक selection होती है जो बन्यादी डाकुमेंट है procurement को शुरू करने वाला उसको कहते है statement of work और ये कौन करता है ये customer जिसने खरीद नहीं होती है service जो ठेका देना चाहरा होता है और services लेना चाहरा होता है buyer कहते हैं न उसको buyer creates the statement of work तो ये तो हो ग रहा होता है जैसे charter में हम थोड़ा सा scope दे रहे होते हैं project का इस तरह उस काम का जो ठेके में देना है उसका थोड़ा सा scope उसमें रिफाइन कर रहा होता है लेकिन वह होती है statement of work अब आजाए स्कोप statement पे scope statement वह चीज़ है जिसको आम तोर पे आप लोग अपनी organization के अंदर scope of work कहते हैं आप इस और डूब्लीव से कहते हैं आप इस इस नोट इंटरेशनल टर्म लेकिन अक्सर लोग इसको स्कोप ऑफर कहते हैं तो यह चीज़ और स्कोप statement और स्कोप statement should be should be the most detailed document about scope scope इस से पेशतर scope was everywhere scope was in business case, scope was in feasibility, scope was in charter, scope was in statement of work also, बहुत सी जगों पे scope मिलेगा लेकिन scope continuously evolve होता आ रहा है, वो high level scope था, अब detailed level scope आ रहा है, तफसीली scope जो है उसको हम scope statement कहते हैं और this is created by the project manager, not anyone else यह project manager की domain में आता है, कि वो scope statement बनाए, जी सर, मेरे खाले आपका माइक मैंने off कर दिया, आप दोबारा हाथ खळा करेंगे, जी नासर साथ, बात समझागी, जी नासर साथ, बात समझागी, जी नासर साथ, बात समझागी, आपके वसे background में noise बहुत ज़्यादा है, अच्छा noise मेरी तरफ भी बहुत ज़्यादा होती है, और मुझे यह पता चला कि यह noise आती है पंगे है, तो मैंने क्या किया कि मैं पंखा बंद कर देता हूँ, और उसकी वज़ा से बड़ा स्कून आ जाता है, सुनने वालों को खा noise आ रही थी, कुछ लोगों के headphone जो अच्छे नहीं होते हैं, तो वहाँ headphone से भी आवाज आती है, लेकिन यह बहुतरी तरीका यह है कि आप headphone लगाएं, तो यह आपके नहीं कंप्यूटर से कौंकों की आवाज आती है ना, वो भी आनी बंद हो जाएगी, क्योंकि वो headphone तक त scope को खोलने लगे, scope statement तो बन गई, आप इस scope को खोलने हैं, अच्छा खोलने की जो शरायत हैं, वो बड़ी simple हैं, आप किसी भी तरीके के साथ अपने project की तोड़ पोड़ करें, उसको छोटे टुकड़ों में बांटें और मजीद छोटे टुकड़ों में बांटें और hierarchy का जो सबसे निचला वाला portion हो, वो work package हो और वो ऐसी चीज़े हो जिसके, जिसको काबू में करके project manager, project का control संबाल सके, उसको जिसे कहते हैं, पल-पल की खबर हो कहां क्या हो रहा है, कैसे हो है, अगर आप बहुत ही high level पे रख लेंगे इसका break up, तो सारी चीज़ों का control उसक पास नहीं आएगा, अगर आप ज्यादा detail में चले जाएंगे, मतलब एक एक activity, एक एक एंट, एक एक पत्र का अजाब रचना शुरू कर देंगे, डब्लू बीएस में, तो फिर वो micro management में चला जाएगा, और वो भी एक मुश्किल काम हो जाएगा manage करना, इसलिए हम उस comfortable level क जहां तक डब्लू बीएस ब्रेक किया जाना चाहिए, उसको हम कहते हैं work package level, और इससे ये भी थाबित होता है, work package can further be broken down into activities, जी चौदरी लाइकर सब, आपके noise काफी ज़्यादा आ रही है पीछे से, आप क्या कहना चाहरे है, चैट में लिख दीजिए, और अगर आप noise deduce करने तो मैं आपका mic भी खोल देता हूँ, ये लाइकर साब, mic call दी आपका फिर दुबारा, नहीं सर्थ, नहीं वो आपकी आवाज नहीं आ रही है और पूरे घर की आवाज है अज़े खेर, अगर आप यहाँ message लिख देंगे तो मैं आपको जवाब दे दूँगा, ओके, चलिए आगे फिर आप लिख दीजिएगा, मैं आगे continue करता हूँ, तो create WPS जो है, यह वो process है, जो sub-divide करता है project को, project के deliverables को, या project के काम को into smaller portion, उस हद तक के जहां तक वो manageable रहे हैं, देखें, ज़्यादा breakdown करने से भी manageable effect होती है, और कम breakdown करने से भी manageable effect होती है, एक appropriate level of breakdown is required, I hope you understand my point, key benefits इसके, यह आपको एक ऐसा framework देती है, कि क्या चीज़ कब deliver होनी है, मतब आपको यह आप बताने के काबिल हो जाते हैं, कि यह चीज़ आप इस वकर deliver होगी, यह वकर deliver होगी, मतब यह determine करने के लिए ज़रूरी है, कि यह breakdown बने, बने time तो नहीं इस वकर exactly पता होता, लेकिन, कम असकम आपको major deliverables का पता चल जाता है, this process is performed once, or at predefined points in the project, अगर आप phase wise काम कर रहे हैं, तो हर phase में यह काम होगा, overall project में भी यह काम होता है, और अगर iterations में काम करें हैं, जाहल में तो हर iteration में यह काम होगा, ओके जी, इसमें होता क्या है, इसमें inputs जो हैं, वही हैं standard, project management plan है, project documents हैं, और यहाँ पर गौर कीजिएगा, कि project documents में, हमें scope statement तो चाहिए ही चाहिए न, लेकिन requirements document भी चाहिए, क्यों, क्योंकि हमने उन requirement document को मद्दे नजर रख के breakdown करना होगा, और enterprise environmental factor और process assets हैं, tools इसमें बड़े simple हैं, expert judgment तो हम पहले बहुत अच्छी तरह जानते हैं, decomposition नहीं चीज़ है, यह पहले हमने कभी नहीं सुना, decomposition क्या है, decomposition is a skill of breaking down an item into smaller and smaller and smaller parts, यह जो decomposition का skill है, यह बड़ा analytical skill है, यह बड़ा logical skill है, और इसके लिए high level of intelligence चाहिए, एक आम intelligence का बंदा, बहुत ज़्यादा detail में चीज़ों को तोड़ फोड़ नहीं सकता, एक आम आदमी को, intelligence के बंदे को आप कहेंगे, कि यार इसके breakdown बना दो, project की, वो कहेगा project के चार इससे बन गए बाच, हिस्सों में क्या होगा, उसको समझे नहीं आएगा, उससे आगे, तो मतलब यह थोड़ा इसमें control चाहिए, और थोड़ा concentration चाहिए, और थोड़ी अकल चाहिए, इन चीज़ों को breakdown करने की, और मैं example आपको यूं दोँगा, कि आप देखते होंगे, बच्चे, यह inquisitive नेस में बहुत जादा होती है, यहां हमें inquisitive नेस चाहिए, inquisitive बच्चे जादा होते हैं, कुछ होते हैं, एक बच्चे को आप खुलाना लेकर देते हैं, वो उसे खेलता है, एक बच्चा उस खुलाने को खोल देता है, तोड़ देता है, टुकड़े-टुकड़े कर देता है, दर असल जिस बच्चे ने खिलाना तोड़ा, वो analytical skill या decomposition skills उसमें बेंतिया हैं, क्योंकि वो कहता है यार यह गाड़ी जो चलती है, इसमें बत्ती चलती है, यह क्यों चलती है, वो inquisitive हो रहे हैं, क्यों चलती है, इसके अंदर है क्या, how can it behave like this, तो वो जनाब खोल के तोड़ के अंदर से देखना चाहता है, अंदर क्या पुर्जे चल रहे हैं, अंदर सिस्टम क्या चल रहे हैं, तो basically, यह inquisitiveness है, जो आपको decompose करने का बताती है, इसी तरह कुछ लोग जो बड़े भी होते हैं, उनमें कुछ लोग, आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे, से के अगर टीवी खराब हो जाए, तो आपको में कामें कवलाओ, कुछ लोग ऐसे होंगे, वो कहेंगे, ने यार, मेकीन को छोड़ो, टीवी खोल के बाढ़ जाते हैं, खुद पता है कुछ नहीं एक टीवी का, कि यहां पर इसका इस्तमाल बहुत जाद है कि हमने पूरे प्रॉजेक्ट को छोटे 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 हिस्सों में बंड़ना है मजब मुल्टे लेवल में बंड़ना है और उस लेवल तक बंड़ना है जहां पर अल्टीमेटली कंट्रोल कंट्रोलेबल पार्ट आजए इसको हमने कहा वर्क पैकेज जो है मैंने जैसे अभी भी बोला कि वर्क पैकेज कैन भी फर्दर प्रोपन दाउन तो एक्टिविटी इस तरह की चीज़ें प्रोजेक्ट मेनेजर को जो लेवल फिंटरस्ट है वो वर्क पैकेज तक है मैं थोड़ा वजाहत कर देता हूं कि वर्क पैकेज क्या होता है और एक्टिविटी क्या होती है पॉर गर बना रहे है अप उस घर के अंदर एक कमरा है वो कमरा एक कंट्रोल अकाउंट हो सकता है मतलब तीन कमरे हैं टोटल आप कहें जी इस कमरे का बजट अलगए उस कमरे का लगए उस कमरे का अवराल बजट पूर्जट का तो वो एक कंट्रोल अकाउंट है जिसका मैं बाद में जिकर करूंगा वो अकाउंटिंग चे रिले पैकेज के अंदर there are going to be a number of activities दिवार बनाने के लिए मुझे mix cement mix करना पड़ेगा मुझे कुछ और काम करना पड़ेगा intent लगानी पड़ेगी mystery कुछ करना पड़ेगा मतलब दिवार बनेंगी फिर प्लस्तर होगा फिर पेंट होगा lot money activities are included in this one package मगर project manager के point of view से ये दिवार बन रही हैं और दिवार बनने के काम को वो measure करना चाहता है कितनी दिवार बन गई तो उसके लिए progress gathering के लिए ये काफी है कि दिवार बन रही है और दिवार की वो progress ले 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 तो बन्यादी तोर पे project को measurable बनाने के लिए या उसको accountable बनाने के लिए हमें work package काफी है लेकिन काम करने के लिए physically जब physically काम करना होगा तो इंटे तो लगा नहीं पुड़ेंगी तो हमें activities की जरूरत भी पड़ेगी लेकिन project manager की progress जो है वो work packages के उपर based होगी तो अब आप ये आप decide कर लिजिए कि किस level तक आपने deep जाना है work package आपका किस level पे होगा ये depend करता है complexity और sensitivity of your project के उपर अगर आपका project बहुत sensitive है अगर आप कोई nuclear project कर रहे हैं उसके अंदर बारीक तरीन काम भी आपकी नजर में रहना चाहिए तो इसका मतलब है कि आपका work package लेवल काफी नीचे चला जाएगा और उसके अंदर फिर कोई छोटी ये दो चार activities हो सकता उसके अंदर भी हो लेकिन आपका work package लेवल उतना नीचे चला जाएगा क्योंकि आपको ज्यादा बारीकी इस चीजों को monitor करने की जोट पड़ेगी आम तो पर आपकी complexity आपको पता जाती है कि किस लेवल तक आपने जाना है तो ये है जी decomposition का skill ये जब हमने WBS बनाना है तो हमें चाहिए work packages बन जाएंगे और बाद में work packages को खोलना पड़ेगा जाकर और activities बनाना ही पड़ेंगी वहाँ पर भी हम इस्तमाल करेंगे किसी decomposition के skill को लेकिन अभी हम उसकी बात नहीं कर रहें अभी कहा तक जा रहें work package लेवल तो बन्यादी तो यहाँ पर आप जब ये चीज़ कर लेंगे तो एक work breakdown structure बन जाए ठीक है जी मैं आपको दिखाता हूँ अभी जैसे आपका organization structure नहीं होता है रार की कल उपर से नीचे की तरफ ऊपर एक चीज़ के नीचे डबे बने में पिर डबे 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 तो इस तरह से आपका work breakdown structure यहां बन जाता है और work breakdown structure जो है वो दिखाता है आपको कि project उपर project का नाम टॉप पर लिखा हुआ है फिर उसके अंदर पर सकरें phase wise आपने distribute किया है या work wise किया जैसे मरजी आप की मरजी है आप WBS जैसे मरजी बने ये कोई कैड नहीं है कोई तरीका नहीं है कि आपने phase wise ही तोड़ना है फिर फेजिस के अंदर यह है पर उसके अंदर यह है आप कहें तो आप सब project wise breakdown करने आप उसको product wise breakdown करने हमें इस से कोई इतराज नहीं है आप किस तरह breakdown करते हैं आप ज़्यादा बेतर जाज़ें इस बात के कैसे breakdown करना है लेकिन ये जहें में रहे कि आपके आखरी लेवल जो है वो work package level होना चाहिए वो काम होना चाहिए और वो control level होना चाहिए काम होना चाहिए और control level होना चाहिए ऐसा नहों कि product wise breakdown करते आ रहे हैं, आपने गाड़ी को ब्रेक डौन करतें, एक स्क्रू तक ब्रेक कर दिया, तो इस स्क्रू को करना किया है, यह नहीं बताया, तो मतलब यह है कि जो लोग्स लेवल है, वो स्क्रू नहीं हो सकता, वो कमस कम यह तो हो कि स्क्रू लगाओ, काम तो होना स्क्रू का लगाना तो इसका मतलब यह हुआ कि आपको एक तो लेवल तक जाना है और दूसरा वो काम होना चाहिए यह जो लुज लेवल आपके वर्क पëकेजेज़ है अगर इन सारे वर्क पैकेजे़ को हम एक एक्सल शीट में compile कर लें कि यह लोस लेवल पर यह यह काम तो सारे वर्क पैकेजिस को उद्धर डिस्ट कर लिया जाए रखेर आवाज हमारी थोड़ी सी net का problem आने लगा है आपको आवाज मेरी आ रही है कि नहीं आ रही है आ रही है जी इस वकित आवाज हाथ कड़ा करें if you can hear me please आई आई ए हूद रही है जी डिए है विर यह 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 दो सिनिगी यह यह जो सिनिग को जीए और उने आई विल्हे व्वाजम दो ओंदावाज है कि मलक साब आपको मेरी वाद आ रही थी कि पहले बंद हो गई थी कि आ रही थी उसकत भी पहले और बाखी सब लोगों को मेरे वाद क्लियर आ रही थी सुकत हाथ खड़ा कीजिएगा यारी यह चलें जबर्दस हो गया जी एवन हो गया अच्छा जी तो मैं बात यह कर रहा था कि जो आपकी डब्ली बीयस बना है उसका जो लोईस्ट लेवल है वह एं वर्क पैकेज अगर इन वर्क पैकेजिस को उठा के एक लिस्ट बना ली जाए उनको एक नमबर एलोकेट कर दिया जाए उनका नाम रख दिया जाए हर वर्क पैकेज का और उसकी एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन लिख ली जाए और अगर कुछ और उसके बारे में पता है तो वो लिख लिया जाए तो यह जो एक टेबल सा बनेगा एक वरक्शीट सी बनेगी this is actually your WBS dictionary this is called your WBS dictionary तो बुनियादी तोर पे दो मेजर चीजें यहां से निकल रही है create WBS है एक WBS खुद और दूसरा WBS dictionary यह दो चीजें और जो scope statement हमने बनाई थी पिछले step के अंदर उन तीनों को अगर मिला लिया जाए तो this is called scope baseline इसको scope based line के लिए पेश किया जाता है इन तीन चीजों को और इसके उपर जो आपका sponsor जा डिरेक्टर जा बोर्ड है वो इसको sign off करता है यह scope freeze हो जाता है इसके बाद आब आपको इजाज़त नहीं है scope में कोई तबदीली खुद से करने की अगर कोई तबदीली करनी पड़ रहेगा I hope यह बात क्लियर होगी और जो project documents में update हो रहे हैं वो assumptions हो रही है प्रोड रिक्वार्मेंट documents हो रहे हैं और यह सब कि अभी हम इसको मजीद तफसील से देखते हैं जी WBS को इतना बड़ा मुश्किल काम नहीं है लेकिन अगर आपने नहीं बनाया हुआ तो फिर शायद आपको थोड़ा सा अजीव लगे एनिवेस जी यहां पर इसको अगर हम इदर देखें तो यह बिलकुल आपको नज़र आएगा कि scope baseline is part of the project management plan and जो बाकी documents जा रहे हैं उप पूट तो मैंने खाल है वैसी क्लियर है ओके जी डब्लू बीएस क्या है डब्लू बीएस एक hierarchical decomposition है hierarchical structure है of the total scope of work पूरे project में जो कुछ होना है ना वो इस डब्लू बीएस के अंदर encompassed होना है project का नाम अब जो उसके शाखें होंगी से के चार शाखें आपने बनाई है उन इसका मतलब है कि total scope of work has been broken down into four parts and then each part is further broken down मतलब इस आहात्य के अंदर अंदर ही पूरे project का scope हो जाएगा cover हो जाएगा कोई चीज इस scope जो project के scope में है वो WBS से बाहर नहीं होनी चाहिए अगर कोई चीज़ WBS में encompass नहीं हो पाई तो इसका मतलब है कि वो रह जाएगी और project complete नहीं होगा project की सारी requirements पूरी नहीं होंगी तो यह बहुत carefully design करना है कि सब चीज़ें इसके अंदर encompass हो जाए total scope of work to be carried out by the project team to accomplish the project objective and create the required deliverables ठीक होगा जी WBS organizes and defines a total scope of project and represents work specified in the current approved project scope statement अब यह जहन में रखिए कि scope statement की बुनियात में यह बन रहा है तो project scope statement का भी approve हुआ हुआ होना जरूरी है क्योंकि अगर scope statement finally हुई हुई है तो हम WBS नहीं बना सकते और WBS की वज़ा से अगर scope statement में कि तफदिली होनी है तो उसके approval दुबारा लेना पड़ेगा it is not scope statement अलग से कोई baseline नहीं है baseline तो यही है लेकिन यह एक दूसरे के उपर impact कर रही है inputs तो clear है उसमें तो मेरा ख्याल है कोई बहुत बात नहीं करने की दरूरत decomposition को देख लेते हैं decomposition क्या है जी यह एक technique है जो कि चीजों को तोड़ने और मजीद तोड़ने का काम देती है कैसे किसको तोड़ना है project के scope को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटना या for that matter deliverable को टुकड़ों में बांटना तो मतलब यह deliverable product breakdown भी हो सकता है यह scope breakdown भी हो सकता है यह work के हिसाब से भी breakdown हो सकता है यह किसी भी तरह से आप इसको breakdown कर सकते हैं आप कामों के हिसाब से कर सकते हैं आप phases के हिसाब से कर सकते हैं मगर इसको smaller parts तक लेके जाना है जो manageable रहे कहीं इतने चोटे टुकड़ों में बा तो चावल के दाने बन गए हैं पुरी थाल बर गई है ऐसा नहीं होना चाहिए मतलब इतना हो जो मैनेज़ेबल हो और इस ज्यादा डेप्थ में भी नहीं जाना और ऐसा भी नहीं करना के बिलकुर यह उपर उपर रहे हां यह मैं जरूर मानता हूं कि ऐसे प्रोजेक्ट जि से ज्यादा खोला ही ना जा सकता हो लेकिन अगर आपने वर्क पैकेज तक जाना है अगर आप ट्रडिशनल प्रोजेक्ट मेर्जमेंट कर रहे हैं तो आपका स्कोप स्टेबल होना चाहिए वह उस लेवल तक पहुंच पाएंगे फिर दिन आपको नेट थोड़ी सी प्रॉब्लम कर रहे हैं लेट मी फिक्स इट अच्छा जी राइट अच्छा जी फिर वही बात आ जाती जी लेवल ऑफ डी कंपोजिशन कितना कोलना यह इसको कितना डीव जाना चाहिए इस ओफन गाइड़ीड पाज़ डिग्री ऑफ कंट्रोल नीडिड आप चीज़ों को किस हाद तक कंट्रोल करना चाहते हैं अगर बिलकुल ही डेप्ट तक कंट्रोल करना चाहते हैं और करना नहीं चाहिए वैसे लेकिन अगर आपके अगर डिग्री ऑफ कंट्रोल इतना डीप चाहिए तब तो ठीक है अधर आम तोर पे आप सिर्फ उस लेवल तक कंट्रोल करते हैं जहां आपको कंट्रोल की रिक्वार्मेंट है ताकि आप इफेक्टिवली इस प्रॉजेक्ट को मैंज कर सके लेवल अफ डिटेल फर वर्क पैकेजिज फिल वेरी विद आपसे पहले भी कर चुका हूं कि जी कंप्लेक्स्टी अप्रोजेक्ट और साइज और प्रॉजेक्ट के उपर डिपन करता है या आपके वर्क पैक स्कूप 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 में बाता जाए फिर कितने उसके अंदर क्या हो इस बात का जियन में ख्याल लगते हुए के प्रॉजेक्ट का स्कूप मुकमल तोर पे कवर करने है और कोई आउट अफ स्कूप चीज अंदर ना आ जाए और कोई जरूरी चीज इन स्कूप चीज बाता ना रह जाए यह बहुत इंपोर्टन पॉइंट है अब अगला फीचर जाता है कि आपने यह ब्रेक्डाउन तो कर लिया आप इनको को नंबरिंग सिस्टम दे दीजिए जिससे इनको हम रिमेंबर कर सकें कि यार यह कौन सा लेवल है मैं आप हर पैकेज को या हर लेवल को जो कई भी नंबर देंगे उससे पता चलेगा कि आप किस लेवल पे हैं मैं आपको नबरिंग दिखाता हूँ तो आपको वह बात क्लीर होगी फिर वेरिफाइंग यह इन्शोर करें कि जो आपने की है यह एप्रॉप्रियट लेवल है आपके लिए मोस्ट फीजिबल मोस्ट सूटेबल लेवल का अफ कंट्रोल यही है ज्य यह आपके सामने अभी अगली राइग्राम के अंदर एक डवल्यू बीएस का सेंपल सा आएगा इसको देखिए और मुझे बताइए कि आपको क्या समझ आते हैं जी जनाब टोटल उपर लिखा हुआ है वैल्यू मैनेजमेंट सिस्टम प्रॉजेक्ट बन्तों यह एक प्रॉजेक्ट का नाम है इस प्रॉजेक्ट में प्रॉजेक्ट के स्कोप को मुकमल दौर पर अड्रेस करने के लिए यह चार मेजर पोर्शन्स ऑफ वर्क रिक्वार जीड असेस्मेंट करना एक मेजर काम है स्टैंडर्ड डिवलिप्मेंट एक मेजर काम है सिस्टम एंगिनरिंग एक मेजर काम है और प्रॉजेक्ट मेनेजमेंट में मेजर काम है उसने किया कि अब प्रॉजेक्ट को तो नंबर दे दिया 1.0 और यह तो मेजर काम है 1.1,1,1 2 1.3 और 1.4 इनको उसी तरतीब में अगला लेवल दे दिया अब आप देखिए अगर मैं इतना ही देखूं तो ये पूरे प्राजिक के स्कॉप को अड्रेस कर रहा है अगर नहीं कर रहा तो फिर एक आद बरांच और आड़ करने की दुरूद पड़ेगी मगर यह इनशूर करें कि जो भी प्राजिक का स्कॉप है इन चार हेडिंग्स में कम्प्लीटली एंड इनकमपस हो सकता है के नहीं हो सकता है पिर अगला पॉइंट अब आप किसी एक ब्राँच को पिर दूसरी को पिर तीसरी को मजीद खोलना शुरू करें जो स्कोप उस एक ब्राँच का है उसके अंदर का ब्रेकडाउन उसको रिप्रेजेंट करना चाहिए उसने का जी नीड असेस्मेंट में फर्दर चार काम हैं करन्ट सिस्टम का आड़िट, रिकॉर्मिंट डिटर्मिनेशन, अल्टरनेटिव देवलिफ्मेंट और सिस्टम रिकॉर्मिंट डिवलिप्मेंट चलें जी बहुत अच्छी बात होगी क्या आपकी नीड इसेस्मेंट पूरी तक पहुंच जाती है इन चार कामों को करने से अगर नहीं पहुंचती तो फिर कोई पांचवा काम है तो वो भी शामिल कर लें अगर इसमें से कोई अनिसेसरी काम है तो वो निकाल दें फिर वो कहता है जी करंट सिस्टम आड़िट करने के लिए उसको फर्दर दो टुक्रों में बांटा कंपोनेंट अड्रिफिकेशन क्या जराब करंड सिस्टम ऑड़िट का स्को पूरा हो जाता है इन दो चीजों से वंडर्फोल इसी तरह से यह जितनी भी लुट लेवल पे चीजें हाई है यह जो फोर्ट लेवल वाली जितनी चीजें है इससे ज्यादा मजीद नहीं खुल र हुए उसने लेकिं सर्फ एक्जांपल के लिए था तो यह आपके वर्क पैकेजिस हैं अब आप इन वर्क पैकेजिस को आगे चलकर इनी नम्रों के साथ इनकी एक लिस्ट बना लेनी हैं इनके बेसिक इसकी डिस्क्रिप्शन लिख लेनी हैं नाम तो आपने दिया हुआ हैं इन कामों को तो इस तरीके के साथ आपकी वर्क ब्रेक्राउं स्ट्ट्चर डिक्शनरी भी बन जाएगी मैं आगे दिखाऊंगा आपको के एक जैक्जक्टी हाओ ड़स इट लुक लाइक एक एक और सैंपल देखते हैं जी डीकंपोजिशन में वो कहता है जी के डब्ली बेस स्ट्ट्चर में भी क्रियेटिट त्रू वेरियस अप्रोचे कई तरीके हो सकते हैं कुछ मदब डब्ली बेस बनाने के काख़स पे हाथ से बनाना कंप्यूटर पे किसी कोई ऐसा टूल हो है जना आप टूल काफी सारे ड फिर आप माइंड मैपिंग का आपने जिकर किया था एक अभी मैने कली डाउन रोड किया है एक टूल उसका नाम है ट्रॉस्यों कि ऐसे कुछ आए मैं बताता हूं आपको वो टूल जो है उसमें डबली बीस का उसने पूरे का पूरा सिस्टम दिया हूए ऑल्दो माइंड मैपिंग का जो नॉर्मल ट्रडिशनल मैक मैकनिजम है उसमें भी आप कर सकते हैं एक मिनटी मैं आपको बताता हूं और इसका नाम है जिट रांसनोव टी टीर एजैन एसनह ओ एप पती अफ्राइब ब्रहुएं अब कर सकते हैं माइट मैपिंग भी कर सकते हैं और दूसरे काम भी लेकिन मैध मैपिंग के लिए मुझे बहुत अच्छे एक-दो software मिले हैं एक तो मैं बहुत अरसे से इस्तमाल कर रहा हूँ उसका नाम है Simple Mind Pro Simple Mind Pro This is a good software और एक और जो मुझे मिला है वो है Mind Mapping 3D Mind Mapping 3D इसमें सरफ fun यह है कि आप three dimensions के अंदर अपना आप पूरा वो create कर सकते हैं that is quite interesting उसको आप गुमा भी सकते हैं इसे मैप को आप गुमाते हैं ग्लोप को गुमाते हैं इस तरह आप उससे पूरे को गुमा सकते हैं चीज़ें लिख सकते हैं सारा साथ कदब but anyways I don't want to confuse you हम सरफ top down की भी बात करें उपर से नीचे की तरफ चार्ट बनता बनता है यह आपका WBS है यह आपको मैंने दिखाया भी अग्या है कि यह आपके सामने एक और चार्ट है software product release 5 इसके अंदर numbering system नहीं दिया हुआ बाकी तकरीबन उसने बाकी सब कुछ किया हुआ है उसने का जी software product release 5 इस project को करने के लिए हमें project management करनी पड़ेगी product requirement करनी पड़ेगी detail design करना पड़ेगा करना पड़ेगा और integration testing करनी पड़ेगी उसके हसाफ से यह पांच activities हो जाएं तो पांच levels in पांच levels के अंदर पुरा scope cover हो जाते है project management के अंदर उसने का planning करनी पड़ेगी meetings और administration project requirements के अंदर software user documentation और training program materials and so on and so forth इसको numbering भी देते हैं आप तो वो numbering भी बन जाएगी numbering का basic पाइदा accounting purposes के लिए क्योंकि जो लोग account डील करते हैं उनको accounts तो control accounts भी number ही होते हैं असलिए work package से उपर का level control account का होता है जिसमें का घर बना रहे हैं तो उसमें कमरा मेरा control account है तो कमरे के अंदर मेरे work packages हैं और work packages के अंदर activities है तो मैंने example आपको दी भी थी जिप कमरे अब वो जो कमरा है वो उसका हो सकता है एक ही बन्दा supervisor हो तो वो control account हम एक आदमी की जिमेंदारी में देते हैं कि इस कमरे का budget का इसाब कताब रखना उसका काम है तो वो बन जाता है control account manager control account manager मतलब रूम नंबर वन का control account manager उसका supervisor है वो ही उसको budget मिलेगा वो इसी के साफ़ से काम करेगा और खरवाई complete करेंगा यह एक और एक्जांपल देख लीजिए यह एक एर क्राफ्ट सिस्टम की है यह मैंने इसकी एक्जांपल यहां पर रखिए कि इसमें इंट्रेस्टिंग बात यह है कि इसमें थोड़ा सा hybrid मिलता है आपको बत अब एक तरफ देखें तो वाले जहां पर एर वेहिकल बन रहे है एर विकल का जो breakdown है वो product breakdown है एर फ्रेम इंजन communication सिस्टम फ़लाना फ़लाना इस इस पॉल्ड प्रोड़ॉक्ट बरेक्डाउन जबकि जो बाकी चीजह है वह आपके traditional process ब्रेक्डाउन के तरीके से बनी हुई है मतलब एरक्राफ्ट सिस्टम बनाने के लिए हमें प्राज़क्ट मैलमेंट करनी पड़ी करनी करनी के डेटा मैनेज करना है है स्पोर्ट एकविप्मंट है जिसञे है तेस्ट एंड एवल्यवीचन है मगर एएर वेहिकल इटसेलफ है उसको ब्रेक्डाउं इससे यह था जबेए टरीके से पुरा पूरा डब्ल्यु ब्यूब्यस के बीच में कहीं पर प्रॉड़िक्डाउं करें हो कहीं पर क्यों और breakdown करें हो मैंने तो पहले ही कहा दिया मुझे कोई इतराज नहीं है जैसे मर्जी breakdown करें आप जौन सा तरीका मर्जी इस्तमाल करें और हो सकते हैं एक से ज्यादा तरीके इस्तमाल करें लेकिन एक बात का जाद आपने ख्यार लखना है the lowest level of work package है it should be work it should not be some product it should not be something else it should be work right so यह बस इंशोर करना है और फिर वह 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 पॉइंट के इसको भी एक numbering system देना चाहिए so decomposition of the upper level wbs components require subdividing the work for each of the deliverables वो पूरा प्रोजेट है उससे निचला लेवल आ रहा है तो उसके वो चारो निचले लेवल पे items है they should represent the whole work and similarly यह जब मजीद अगला रेवल आएगा तो वो उसको represent करने चाहिए और इस त्रीके के साथ हम project scope को साथ लेके चाहिए agile approach के अंदर चीज़ने जरा different है उसके अंदर वो जो मैंने आप से जिकर किया था हमें यह एक software बनाना है और software के basically यह कोई चार department है यह चार लेवल्स हैं जो ब्रेक किये जा सकते हैं बर एक दो लेवल हमें पता हो सकते हैं उसके आगे वर्क हमें work packages का भी नहीं पता हम क्या करते हैं कि इसको यहीं तक break करते हैं और इसका मतलब है कि the stable क्या कहते है scope of this agile project is not stable और इस वज़ा से हमने decide कि हम इसको iteration agile के तरीके से करेंगे और इसकी पहली iteration फरस करें दो हफते की होगी और आप इस दो हफते में काम कौन सा उठाने कहीं न कहीं तो requirement जो सारी कटी की हैं आपने वो प आती है agile के अंदर roles बड़ा different से हैं जिस आदमी को मैं project manager कहता हूँ उसको मैं वहाँ पर scrum master भी कहता हूँ मतलब agile का एक तरीका है scrum जो सबसे ज़्यादा मुशूर है सबसे ज़्यादा इस्तमाल होता है scrum में जो in charge है team का उसको हम scrum master कहते हैं मगर role उसका मुकमल तोर पे म around नहीं कर सकता वो servant leader होता है जो scrum master है वो servant leader है वो किसी को हकम नहीं दे सकता ये करो ये ना करो हां वो उन लोगों को facilitate कर सकता है काम करने की पूरी अजादी देता है और delegate कर देता है सारा काम खुद कुछ भी नहीं रखता अपने बास और उनकी मदद करता है किस तरह उनको जो resources चाहिए हैं वो वकत पर provide करके, उनकी मुश्किलात दूर करके, उनको support provide करके, खाना पीना provide करके, equipment provide करके, और अगर जरूरत पढ़े और उसे लगे होता उसको पता होती है चीज़े, अगर वो समझे कि कोई लोग सही agile की practices नहीं कर रहे, उनकी training organize करता है, उनको समझाता ह है, उनको mentoring करता है, ये वाले काम, लेकिन दबाओ कहीं नहीं है, जोर जबरदस्ती कहीं नहीं है, आर्टोक्रेसी कहीं नहीं है, अच्छा फिर इसका भी जो boss है, जिसको हम project sponsor जो project director कहते हैं, जिसका आम तोर पे सिर्फ काम approval होता है, यहां पर agile के अंदर, इसका role बहुत ही मतलब असल काम सारे का सारा जो है ना, जो वो इसके पास है, customer से deal करना, उससे requirements gather करना, उनको consolidate करना, compose करना, ये सारे काम जो हैं, ये product के वाले के हैं, product owner कहते हैं इसको, जिसको हम project director के नाम से जाद करते हैं, product owner इतना ज़्यादा काम उसके जमें है, project manager बिलकुल हलका, लेकिन उसकी जमेदारियां बदल गई, और team के उपर load है काम का, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि ज्यादा जो expertise है, agile वाली, सबसे ज्यादा आपको मिलेगी team level के उपर, फिर मिलेगी product owner के काम, वो भी बड़े unique किसम के हैं, वो, अच्छा अब मैं पिर आता हूँ, product owner requirement कैसे एकटी कर पर, product owner gets in touch with the stakeholders, और उन से उनकी needs and expectations पूछते हैं, अब जो हमने traditional data gathering का तरीका पढ़ा या सुना, उसमें तो था कि जी आप जाते हैं, उनसे discuss करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, लेकिन, खास तोर पे software में या ऐसी चीज़ें जहां पे sensitivity बहुत जादा होती है, जहां पे interpretations क कुछ भी हो सकती है, वहाँ पे हमें बहुत ही बच्चों के level पे जाके, चीज़ों को समझना होता है, वो जो जैसे अभी हम बात करें हैं, requirement में कितनी confusion थी, ये तीन फूट है, quality है तो quality है, ऐसा नहीं होता, हमें चीज़ें सारी के सारी in depth clarify करनी होती है, हम किसी चीज़ों को अंदाजों पे नहीं चोड़ सकते, कि जी बस हो जाएगा ना, अल्ला मियाँ करेगा, अल्ला मियाँ तो करेगा, लेकिन आप भी तो कुछ कर लें, तो यहाँ पर, ये उनके पास जाता है, और उनसे उनकी requirements बूशता है, वो जो requirements बताते हैं, उनको कहते हैं जी epics, epics होते ह किसे, किस्सों की सुरत में सुनाते हैं, कि जनाब जब हम ये काम करने की कोशिश करते हैं तो यहां के मुश्किल आ जाती है, तो यह यह भी होना चाहिए, यह भी होना चाहिए, यह भी होना चाहिए, तो वो अपनी requirement बियान कर रहा है किस्सों की सुरत में, आप वो किस्से बनाया होता है, उसका format है बकाइदा, कि जी किस्सा यहां लिखा जाएगा, किस ने दिया, क्या साब के दाएगा, कार्ड सा एक बना हुआ है, बड़ा सा कार्ड होता है, और उसके उपर या तो वो खुद लिखता है, या अगर कस्टमर ट्रेंड हो तो वो खुद भी लिख सक करना, यह फिर प्रॉजेक्ट जो प्रॉजेक्ट ओनर है, इसका काम है, यह इन एपिक्स को उठा के लाता है, पहले तो कटे करता है, सारे एपिक्स कटे कर लेता है, और एपिक्स को लाकर एक डबे में डालता जाता है, यह कार्ड जो बने में न, यह कार्ड बरवा के लात जाता है और इनको डबे में फैंकता जाता है जब इसके हिसाब से सारे ethics पूरे हो जाते हैं although यह उन के साथ in touch रहता है और मजीब भी वह कोई ethics बताना चाहते हैं तो यह वह भी लाके बीछ में डाल देगा लेकिन यह जो ethics आ गये हैं इनकी इनकी decomposition required है यहाँ पर वो क्या करता है कि यहाँ पर team को बलाता है उन्हें कहता है मेरी मदद करो और मेरे साथ discuss करो कि यह जो epics आएं हैं इन मेंसे requirements अलिदा करनी है अलग-अलग requirements निकालनी है तो हर एक epic के उपर deliberate किया जाता है और उसको फिर break open कיा जाता है मतलब हर एक epic मेंसे किसी मेंसे 2 requirements निकलती है किसी मेंसे 3 निकलती है उनको भी कहानी की صورت में लिया जाता है उनको कहते है user story उसी epic से हम से 3 user stories बाहर निकलती है असल में जो requirement है जो individual requirement है वह यह user story है यह user stories जो हैं हम डबे में डालते जाते हैं और एपिक्स खतम करते जाते हैं इसका मतलब है अब डबे में सारे यूजर स्टोरी जगटी होगी जो कि किसी सौर्टेड आउर्डर में नहीं पड़ी हुई है फार एक्जामपल कोई धाई सौ यूजर स्टोरी जगटी हो गई है and they actually represent the whole work whole scope of the project चूँके project का scope stable नहीं है इसलिए नए cards भी आ सकते हैं और वो इसमें add हो सकते हैं ये है uncertainty और इसकी अजाज़त है agile में इसकी अजाज़त है कि जब कभी भी कोई नया card आता है आने दो और ये भी अजाज़त है कि जो card मेरे पास आया भी चुके हैं उनके अंदर भी कोई तब बदल सकती है तो ये सारी user stories पड़ी हुई है अन प्रियर्टाइजड ठीक है जी अब जनाब अगली effort जो इसे करने की ज़रूरत है वो ये है वो कहता है कि यार ऐसा करो अपने टीम को कहता है ऐसा करो कि इनको प्रियर्टाइज कर दो हर card जो आपके पास तर user story का पड़ा एक तो मेरी मदद अगर कोई कर दो तो मुझे ये बता दो ये स्ट्रम टीम को बलाता है मुझे ये बता दो कि हर एक काम पे कितनी effort लगेगी effort का उन्होंने कोई एक number system रखा होता है तो एक से 10 तक कोई effort को 7 कर दो 6 कर दो 5 कर दो whatever तो कितनी effort लगेगी एक vote decide कर लिया जाए और दूसरा इस काम से value कितनी generate होगी और यह जरूरी नहीं है कि यह exact values हों यहоको लिकट स्केल भी हो सकता है कि अच्छा एक से 10 के स्केल पर बताओ कितनी value होगी या एक से 10 के scale पर बनाओ कितनी effort होगी तो तकरीवन किसम की effort उसमें लगा दी जाती है और वो भी voting क्लेटी criteria decision और वो जो वोटिंग और वो सब कुछ हमने किया था उसके तरीके के साथ क्योंकि जितने लोगों के उतनी रहे होगी तो सब लोगों से रहे लिए जाती तो उसका नचोड निकालने कूल के तो फिर हम determine करते हैं हर user story के card की effort और उसकी priority फिर जो prioritization हुई है जो numbering उसकी रगाई है उससे हम अधाजा लगाते हैं कि सबसे ज्यादा value generating कौन सा user story है तो highest value वाली चीज़ उपर आ जाए और lowest value वाली चीज़ नीचे चली जए तो अब यह हो गया prioritized product backlog यह product backlog था पहले यह इसमें सरफ epics थे भी हमने उसको refine किया तो वो stories बन गई फिर उसको prioritize किया अब यह बन गया prioritize product backlog इसमें यह 200 काम पड़े में हैं और top पे जो काम पड़ा है वो सबसे पहले करने वाला और सबसे ज़्यादा value जिनरेट करने वाला काम है यह तो हैं जी मेरी टोटे और यह बात मैंने कहा कि अभी अगर मजीद card आया तो उसका analysis करके उसको उसकी appropriate जगा पे fit कर दिया जाएगा अगर top पे आना होगा top पे आ जाएगा नीचे जाना होगा नीचे से जहां पर इसकी जगा बनती है वो उस जगा फिट हो जाएगा उससे हमें कोई प्राइड जी टाइम हो गया है I hope कि आप लोग आगे होंगे वापस हमारे पास less than half an hour वाकी वचा है और इसमें हमने कुछ conclude करनी है चीजें तो बात यह हो रही थी कि decomposition के हवाले से agile की मैं बात कर रहा था मैं I'll just cut this story short मगर generally speaking मैंने आपको जैसे बता दिया epic आती है यह भी उसकी जिम्हेंदारी है product owner की वह उसको breakdown करके user stories बनाता है user stories यह होगी refine होगी जब epic refine होती है तो user stories बन जाती है product backlog में डाल दी होगी तो वह आएगी उसके जो आड़रस लोग हैं वह आके user story को देखेंगे इस पर कितनी effort लिखी हुई है वह कितनी effort undertake कर सकते हैं इस दो इनके यह उठाके ले जाएंगे इनको कोई challenge नहीं कर सकता इनको नहीं चेंज कर सकता बाकी पूरा product backlog पड़ा हुआ है जिसमें कोई भी चीज नई भी add हो सकती है user story चेंज भी हो सकती है सब कुछ हो सकता है सवाए उन 8-10 कामों के जो यह team वाले उठाके ले गए हैं अपने iteration के अंदर इस कामों को उन्हों अपना एक छोटा सा product backlog अंदर अपना बनाया होता है उसको कहते है इस प्रिंट या iteration को वो लोग sprint कहते हैं sprint backlog कहते हैं वो 10 काम उठाके जो लाएं हैं वो उदर रख लिएं और उनमें से फिर वो पहला उठाते हैं उसे करते हैं फिर दूसरा उठाते हैं उसे करते हैं और इसकी फिर progress चलती रहती है तो छोटी सी project management उस एक दो अफ़तों की वहाँ पे होती रहती है जितने काम वो complete कर पाते हैं अगर तो सारी कर ले वेरी गूड अगर वो दो काम रह जाते हैं तो कोई problem की बात नहीं है वो बाकी जो दो काम रह गए हैं जो untouched हैं उनको वापिस product backlog की टॉप पे जाके रख दिया जाता है ताके अगली आने वाली टीम उसको कर ले और अगर इन्होंने एक हफ़ते में यह दस के दस काम मुकमल करनी है तो यह टीम वोलिंटेरिली जाती है और जाके मज़ीद आठ दस काम उठाके ले आती है बाकी week के लिए जो बाकी टाइम बचा है उसमें वो कर सकी इस तरह से उनको इस बात का अंदाजा हो जाता है कि हमारी टीम विलासिटी क्या है क्योंकि यह टीम हो सकता है पहले इन्होंने इकटे कभी काम ना किया हो और यह सिनरजी से जब काम करते हैं तो इनको सही अंदाजा अता होता है कि हमारी टीम कितनी effort undertake कर सकती है तो ये पहले एक दो iterations के बाद यो टीम अपनी velocity determine कर लेती है और उसके बाद फिर वो सही सही काम उटाना शूब कर देती है approximately खया जी मैं इसकी बहुत ज़्यादा detail में अभी नहीं जाता agile की detail में नहीं जाता आगे चलते हैं इसकी जो हमने correctness देखनी है बलकि आपको अगले process के अंदर ले जाता हूं जाकि ये बात clear हो जाए scope baseline established हो जाएगी जहां सक जिसके अंदर क्या होता है project statement होती है wbs होता है work packages होते हैं और work package मैंने आपको define किया planning package भी एक चीज होती है work package तो आपको मैंने का सबसे lowest वाला part है खोला ये भी जा सकता है लेकिन ये wbs का lowest part है इसको हमने नहीं खोला activity लेवल तक नहीं लेगे गये planning package क्या होता है ये work package और top के दर्मयान कोई भी लेवल हो सकता है जिसके बारे में data available नहीं है इभाम है और इसके लिए हमें wait करना पड़ेगा जब तक हमें कोई खास information आ नहीं जाती हम इसको खोल नहीं सकते ऐसे portion को जिसको मजीद ना खोला जा सकता हो due to insufficient information उसको कहते है planning package जैसे ही information available होगी इसको breakdown कर लिया जाएगा इस बात को कहते है planning package मिसाल के तौर पे एक हसबताल बन रहा है बाकी सारा काम ठेकेदार को पता है कमरे कैसे बनाने हैं बाकी क्या साब किताब है सब कुछ एक हाल एक ऐसा है इस hospital में जो एक खास किसम की medical machinery वहां पे host होनी है और उसकी construction इस पर depend करती है कि उस machine की क्या requirements है अब हम इस कमरे को तो plan कर नहीं सकते है तो हम क्या करते हैं कि उस कमरे की जगा चोड़ देते हैं उसको एक planning package के तौर पे डिकलेर कर देते हैं कि जब ये information available होगी तब करेंगे इवन यहां तक कि construction बाकी शुरू हो जाती है बाकी काम होगी वो एक portion खुले वैसे का वैसे रहता है प्लॉट खाली रहता है और जब वो information आएगी ये planning package के अदर data आएगा work package बनेंगे फिर उसके activities शुरू होगी तब कहीं जाके वो चीज़ वहां बनना शुरू होगी तो planning package जिसका मज़ीद खोला नहीं जा सकता उसको हम planning package कहते हैं और lowest level को work package कहते हैं और WBS dictionary मैंने आपको बताया था कि ये document है जो तमाम deliverables और activities वगरा का उसके अंदर data होता है कि WBS work packages कौन कौन से है work packages की दफसील क्या है और उनका associations कि दर है मैं आपको work package के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं I mean WBS dictionary के अंदर जो उसकी headings जिसमें इसे distribute किया जा सकता है आप उसको code of account identifier दे देरेंगे as a numbering system assumption and constraints अगर कोई है तो वो आप उस जो matrix बनाएंगे उसमें लिख सकते हैं क्या assumption and constraints इसके उपर reply करती हैं कौन organization responsible है schedule milestone इसके अंदर से कौन से लिकलते हैं यह बहुत सी list है जो इसके relevant हो सकती है मैं यह नहीं कह रहा कि सारे का सारा data अभी से available होगा लेकिन यह columns आप बना सकते हैं और जितनी जितनी चीज़ें पता हैं वो उनने fill कर लें बाद में यह चीज़ें आती रहेंगी data बरता रहेगा लेकिन यह WBS dictionary is very important and very useful फिर आ जाता है जी validated scope validated scope बैने आपको बता हो के आ जाती है तो validated scope उसकी user acceptance करता है और तब कहीं जाके formal acceptance होती है वो जो उनने acceptance criteria बनाया था वो यहाँ applicable है इस जगह के उपर उस acceptance criteria ने काम कर दिखाना है और project deliverable इसकी वजह से completion तक पहुंचे गा तो यहाँ पे इसका key benefit जो है वो अब्जेक्टिव होते acceptance process and increase the probability of final product service result acceptance उसकी acceptance को बढ़ाना by validating each deliverable this process is performed periodically throughout the project मतलब जैसे जैसे चीज़े आती जाएंगी वो इसमें से गुदरती जाएंगी इसका जो चार्ट है उसमें आप देखें वही project management plan इसमें scope management plan requirement management plan और scope based line मजूद है क्योंकि scope based line नभी बनी थी scope based line की यहाँ पढ़ गई है project documents में lessons learned भी की हमें चाहिए quality reports चाहिए क्योंकि quality control हो चुका है तो quality की क्या report है requirement documents चाहिए requirement के traceability metrics चाहिए को की चीज़ कर enterprise normal factor और organizational process assets यहां हम inspection करते इंस्पेक्शन याद रुखिएगा कि inspection can only happen on deliverables inspection कामों की नहीं होती यह गलत concept है मुझे याद है जब स्कूल में पढ़ते थे तो पता सब्सक्री इंस्पेक्शन टीम आई है इंस्पेक्शन टीम आई है वाई किसी की inspection करने आए है एजूकेशन ड inspection करने नहीं आते थे वो audit करने आते थे वो यह देखने आते थे कि यह जो process चल रहा है schooling का यह कैसा चल रहा है वो classroom में आते थे lecture सुनते थे students से question answer करते थे this is inspection this is sorry this is audit this is not inspection अगर वो इस school के output को measure कर रहे हूं judge कर रहे हूं मतलब result कितना चाया है कोई और चीज़ है तो हम इसे कहते हैं कि यह inspection है otherwise यह तो audit है मतलब यह है कि जब deliverable आता है तो उसकी पहली inspection quality control वाला करता है और जब वो उससे पास हो जाता है तो फिर दूसरी inspection यह user acceptance की होती है validated scope करता है और जहां फिर वोई DCM लेने के लिए अगर कहीं conflict हो तो voting का इस्तमाल किया जाता है नतीज़ातन accepted deliverable यहां से output में निकलता है और work performance information भी यहां से निकलती है change request भी यहां से निकलती है sorry हाँ ठीक है ठीक है चेंज रिक्वेस्ट तो आपको पता है कोई भी control कर सकता है तो validate scope भी कर सकता है change control scope भी कर सकता है जितने भी हैं 10 के 10 और work performance information जो यह जो कुछ भी यह कर रहा है इसके analysis में जो भी product में को गड़ बढ़ आया defect repair करने है वह work performance information में चली जाएगी वापिस किसके पास monitor and control project और यह कुछ project documents है जो इसकी रौशनी में अपडेट हो जाएंगे lessons learned register है requirement documents है and traceability metrics है तो apparently system is quite simple change request is going to perform and degree chain control accepted deliverable close के पास जाता है work performance information आपको पता ही है monitoring and control के पास जाती है और जो project documents अपडेट होने हैं वो अपडेट होने के लिए project documents में चल रहा है खैर जी यह quite simple इसमें inputs जो है verified deliverable मैं आपको पहले बता चुका हूँ जो चीज quality control से पास होके आती है उसको कहते है verified deliverable verified deliverable are project deliverables that are completed and checked for correctness याद रखिएगा quality का काम है correctness को देखना चीज दुरस्त है के नहीं है within the tolerance limit है के नहीं है और scope का का काम completeness को देखने का यह याद रख लीजिएगा quality control correctness देखती है tolerance देखती है और validate scope completeness देखता है कि सारे function features पूरे हैं के नहीं हैं पूरे हैं तो मैं हवाले करूँ और अगर कोई चीज गलत है या सही है यह quality control ने चेक करना है तो यह हो कि अजनाब verified deliverable work performance data जो है वो इसको input में मिलेगा वो तो हर एक को मिलता है यह inspections करता है inspection का मतलब है activities such as measuring, examining and validating to determine whether work and deliverables meet requirements तो यह वो जो आपको मैंने बताया था acceptance criteria हमने establish किया था उसके मताबिक inspection में चेक करता है कि उस criteria को पूरा करता है कि नहीं करता, inspections are sometimes called reviews, product reviews भी होते हैं, walkthroughs भी होते हैं, आपने सुने होंगा यह अलपास in some application areas these different terms have unique and specific meaning, मतलब organization to organization they may differ, the definition may differ, understanding may differ, कुछ लोग reviews कहते हैं, कुछ product review कहते हैं, कुछ walkthrough कहता है, अब बले कुछ लोग inspection भी कहते होंगे, ठीक है, कुछ लोग audit भी कह देते होंगे, मुझे नहीं पता, लेकिन audit की terminology यहां गलाता है, लेकिन हमें कोई इतराज नहीं अगर अपनी organization में कुछी भी नाम से उन चीजों को address करते हैं, decision making, an example of decision making that may be used in this process includes but not limited to voting, voting जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, used to reach a conclusion when the validation is performed by the project team and other stakeholders, तो अगर कहीं की conflict आजाता है, consensus नहीं बनता, तो हम voting से वहासा कर लेते हैं, तो नतीज़े में accepted deliverable निकल रहा है, जो के, जिसे कह acceptance हो चुकी है, तो formal documentation received from the customer and sponsor acknowledging formal stakeholder acceptance of the project deliverable is forwarded to close project, close project ने अपने काम करने हैं, और जब वो अपने काम कर लेगा, तो ये भी customer के हवाले कर लेगा, work performance information जो आपने checking किया है, अगर उसमें कोई गरबड है, तो work performance information की report चली जाएगी, monitor and control project work को, और वो उसके हिसाब से जो consolidation करनी है, वो कर लेगा, change request अगर कोई बनती है, लाज़ीं बात है, अगर कोई defect है, कोई complete नहीं है कोई चीज, तो completed deliverables that have not been formally accepted are documented along with the reasons for non-acceptance of this deliverable, यह हम भेज़ दवाते हैं, change request के साथ, these deliverables may require a change request for defective, project documents जो अपके है, वो उसके रोश्टी में update हो जाते हैं, lesson learned, requirement documents, requirement traceability method, last but not the least, this is the control scope, जी साथ, आप कुछ कहना चाहरे हैं, जी साथ, साथ, आपके आवाज नहीं आ रही, सब आवाज आ रही है मेरिया, की अभी आ रही, जी सर, मेरा question यह जो validate scope के inputs का हमने जो चार्ट देखा था जिसमें, उसमें एक चो requirement input के अंदर आई थी, वो आई थी lessons learned की, सर, वो थोड़ी सी confusion है कि यहां पे हम scope validate करें तो lessons कहां से आ गए यहां पे, inspection का तरीका, inspection में किन चीजों का ख्याल लखना चाहिए, यह बातें तो apply करेंगे ना, क्या ख्याल है? सर, वो procedural होंगे lessons learned या वो projects के related होंगे? Project से जो चीज़ relate करती होगे हम उठा लेंगे, यही तो फाइदा है lessons learned का, कि जो चीज़ हमें apply करती हैं, मुझे apply का लेते हैं, जो चीज़ apply नहीं करती हैं, नहीं उठाएंगे उसे, तो मतलब यह एक lesson learned तो हर सुरत में हमारे लिए पायदे मनदा ना? सर, lesson learned जो है वो तो हमारे पास यह नहीं के एक project पूरा करने के बाद, जो हमारे पास पढ़े होंगे project documents के अंदर, वो उस project से related lessons learned होंगे, यूज करी रहे हैं लेकिन इकेस में legacy data भी उठा सकते हैं जारा, जी बिलकुल, of course, why not? सभी ठीक है, thank you. जी बिलकुल. जी मुहम्मद नासिर खान सर्थ. जी सर. जी सर इसमें, यूज को परमने बताया करेक्स हम चेक करते हैं, पॉड़किन, साथ यापने का सब्सक्राइब पॉइंट बताया था वो मिस्टों गया था रिपीट की जेगा, जी सॉरी सॉरी प्रेक्स हम करते हैं, क्रूल्टी कंट्रोल में, क्याओ, झाओ, अच्रॉक्त रिपीट कर्सक्राइब बताइब की इस चाहिए, वह देखता है कि जो चीज़ के पास आई हैं वो और अंदर आ हैं, एक्सेप्ट करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, यह जो है वैलिडेट स्कोप, यह completely Nesco check करते के जो जो आइटम होने चाहिए थे पूरे यह नहीं इस इस इस्पेक्शन का यह मक्सद है अगर पूरे हैं तो एक्षेप्ट कर लेता है अगर पूरे नहीं है तो वापस कर देता है ठीक है नासे साथ ठीक है नासे सब अधिक है नासे सब आपके लिए एक क्मेंट है आप ऐसा कीजिए कि एक हैड़फून लीजिए या वो जो होते हैं वो आप इस्तमाल करें कि आपकी बहुत ज़्यादा बैक्राउंड नॉइज है तो इसको रिडियूस कीजिए ताकि आपसे बात करना असान हो जाए राइट जी आखरी मारा प्र जो प्रॉसस आपने आपने एक्जिकुशन में जो काम हुए हैं वो काम किस हद तक प्रॉजक्ट के स्कोप की तकमील का बाइस बन रहे हैं मतलब वाट एवर्ट पर्फॉर्मस डेटा इस रिसीव फ्रॉम एग्जिकुशन वट दस इट से अबाउट दी अकम्पलिश्में इन्य विरिएशन इन्सकोप इस रिजिस्टर डेर और पिर उसका अगर एक तो अनलिस्स किया तो वर्फ परफॉर्मस इंफरमेशन निकली जो हमने मॉनिटर इन कंट्रोल को बेज़ देनी है और अगर कोई इसको लगता है कि यार ये तो गरबर हो गई है इसकी चेंज रि लाँज कर सकता है यह क्रता है प्रोसस की बुन्याद के उपर जबके वैलिडेट proteg at EM है या नहीं कर रहे हैं तो इसका मक्साद है monitoring the status of the project and product scope and managing changes to the scope baseline अगर scope की baseline को तबदील करना है तो उसके साफ से वो करेगा की benefit इसका कि scope baseline is maintained throughout the project scope baseline बिल्कुल सही जगह पर रहती है this process is performed throughout the project और इसके जो inputs tools और outputs है उसमें आप देखें project management plan है इसके अंदर उसको scope plan है चाहिए उसकोend management plan भी चाहिए उसकों चाहिए उसको configuration management plan भी चाहिए नब गहुर किजीए कि scopeorp or requirement चाहिए चाहिए चर्वेशंड अजिख लाएगा तो change management plan चाहिए उन스कों की स्कॉप की baseline और अधर performance वेश्लाइन वेस्क आइन सारी और ये work performance data जो कि execution से सारी कंट्रोलों को मिलता है, इसको भी मिल गया, organizational process assets, लाजमी बात है कि इस control scope करने के लिए कोई lesson learned या कोई अधर help कोई document कोई policy available है तो वो हम इस्तेमाल करेंगे, data analysis में यहाँ हम दो तरीके इस्तेमाल करें, variance analysis और trend analysis, यह मैं पहले define कर चुका हूँ, लेक होना था और क्या हुआ है, इन दोनों में जो फरक है, इसको कहते है variance, और इस variance का analysis यह होता है, कि यह फरक अच्छा है, बुरा है, इससे हमारे project की सहथ पर क्या फरक पड़ता है, scope पर क्या फरक पड़ता है, तो variance analysis यह है, कि हमारे project की सहथ पर इससे क्या फरक पड़ता है, और trend analysis है कि अगर ये trend ऐसा ही रहा जैसा पिछले दो तीन महीनों दो चला आ रहा है तो हम ये predict कर सकते हैं इस trend की रोशनी में कि अगले महीने हम कहां कड़े होने का इमकान है और इसी trend की projection को अगर मैं extend करके project के end तक ले जाओं इसको कहते हैं forecasting तो बन्यादी दोर पे जब मैंन trend का नाम ले दिया तो मैंने projection और forecasting भी करने के काबिल हो गया एनिवेज जी मगर यहां पर ज़्यादा तर काम variance और trend analysis तक का है लेकि जब कॉस्ट और schedule पढ़ेंगे तो उसके controls के अंदर आपको बकाइदा schedule forecast और cost forecast नज़र आएंगे नतीज़तन work performance information यहां से निकली जो के monitor and control project work को जा रही है change request अगर कोई बनती है अगर कोई चीज हद से बाहर है तो उसको change request move करेगा और project management plan में क्या क्या चीज़ेंगे अपडेट हो सकती है scope management plan अपडेट हो सकता है scope schedule और cost की baseline या performance measurement की overall baseline अपडेट हो सकती है अपडेट जो project documents में lessons learned update हो सकते है requirement document और traceability metric यह सब चीज़ेंगे अपडेट हो सकती है और इस flow में आपको और ज़्यादा वजादा से नदर आती है कि project plan से क्या क्या चीज़ेंगे प्रोजेक्ट डॉकुमेंट से क्या क्या चीज़ेंगे आ रही है work performance data आ रहा है इसको कहां से direct and manage project work से organization से अगर enterprise environmental factor का यहां role नहीं है मैंने आपको पताया था कि monitoring and control में कही जगह पर enterprise और रोल खतम हो जाता है यहां पर खतम हो गया control scope में work performance information आपको पता ही है कि monitoring and control project work हो जाती है change request integrated chain control को जाती है project plan में क्या क्या चीज़ेंगे अपडेट होके जा रही है project documents में क्या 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 जा रही है यह सब जान लिस्टेड है तो controlling the project scope ensures all requested changes and recommended corrective and preventive actions are processed through the perform integrated chain control तो यह आपने यह देखना है कि आपने scope के हवाले से कोई change करनी है तो वो प्रॉपर तरीके के साथ गुज़ेंगे जाएगी वो एप्रूफ करेगा तो इस पर action होगा quality control is also used to sorry control scope is also used to manage the actual actual changes when they occur and is integrated with other control processes वगर scope में कोई तपदिली है तो उसकी वज़ा से schedule or cost में क्या तबदिली होगी या उनमें कोई तब दिली होगी तो यह एक दूसरे के ओपर भी तो embed डालते है Uncontrolled Expansion to product or project scope without adjustment to time cost source is referred to as scope creep यह बात जरूर समझ दीजिए scope creep ऐसी किसी तबदिली को कहते हैं जो project में आ जाए लेकिन proper authorized तरीके से ना आए बतलब हमने proper change request नहीं की थी लेकिन time cost या resources में कोई फरक पढ़ गया अगर पढ़ गया तो यह scope creep है और यह criminal है यह कोई ऐसा नहीं है कि यार हो गया कोई बात scope creep is criminal इसका मतलब है आपने scope को अच्छे तरीके से control नहीं किया हुआ आपको समझ ही नहीं आई कि कब scope creep हो गया scope creep नहीं होना चाहिए ठीक है जी और scope creep जो है it is dangerous और जो ही आप इसको notice करें control scope में normally आप इसको notice करते हैं कि यहां पर scope creep हुआ हुआ है जो ही पता चले फॉरण इसके उपर action लें इसका analysis करें और देखें कि अगर तो यह होना ही था और यह हो गया है तो इसको formally change control के ताहित change request move करें और इसको इसको formalize कर दें और अगर यह गलत हुआ है तो फिर इसको जो भी responsible लोग है उनको पकड़ें तो change तो आएगी मतलब वो तो मतलब अगर आप कहना के नहीं हम कोई change request approve नहीं कर रहे हैं तो change अपना रास्ता खुद बनाती है वो creep कर जाएगी तो change is inevitable therefore some type of change control process is mandatory for every project यहाँ पर जैसे आपको मैंने inputs बताएं हैं उनमें कोई बात नहीं फरक होना चाहिए data analysis में मैंने variance or 10 का जिकर किया तो variance analysis क्या है is used to compare the baseline to the actual result मतलब आपके पर दो चीज़ है ना work performance data और दूसी तरफ से project plan आया स्कोप बेस्लाइन थी स्कोप बेस्लाइन को compare कर रहे हैं हम किसके साथ actual results के साथ work performance data के साथ और अगर उसमें कोई फरक आ रहा है जैसा होना चाहिए था वैसा नहीं हुआ तो उसको हम कहेंगे variance आगी और उसमें हम देखेंगे कि यह इसको कैसे दूर किया जा सकता है corrective action, preventive action, change request के थूख कैसे एक तो analysis है और दूसरा उस पर action है trend analysis है कि examines project performance over time पिछले दो तीन महीनों से क्या performance चली आ रही है to determine if performance is improving or deteriorating अब तक क्या जो हमने उसको काबू किया कि नहीं किया और आगे को हम फिर project करके भी से देख सकते हैं और forecasting भी कर सकते हैं important aspects of project scope control include determining the cause and degree of variance relative to the scope baseline अगर तो वो चीज़ काबले हद बरदाट से बाहर है तो change request बनेगी otherwise नहीं बनेगी और जनाब आपके जो outputs हैं उसमें work performance information जैसे कि आपको पता ही है कि यह monitor and control project work को जाती है एक change request अगर कोई बनती है तो वो integrated change control को जा रही है project when plan update हो रहे है और project documents update हो तो यह जनाब this is the total story जो हमने scope के हवाले से करनी थी और यह बाकी सरफ यह textual कुछ slide हैं आप इनको देख लें इसमें कोई एक खास चीज़ नहीं कोई question जनाब at the end of the day scope आज हमने complete कर लिया है और अगर scope से related कोई question है तो बताई जी जनाब anyone कोई भी स्वाल नहीं कर रहे हैं जी तौहिट साब चले एक question तो आया सब्सक्राइब कर सकता है और वह भी प्रॉडट्ट बैकलॉग पड़ा हुए और वह भी फ्री टू मूव है उसमें चीज़ेंड भी हो सकती है हैं सब्सक्राइब भी हो सकती है दो ओनली तिंग विए बेस्लाइन इस दा वर्क विच आप स्टाटिट इन इन दक ऑन गोइंगा इटरेशन जो आइटरेशन चल रही है उस पर दस काम हो रहे हैं उनके इलावा कोई चीज़ फ्रोजन नहीं है बाकी पिलकुल पुला माहल है कि हम कॉलिटी रिकवार्मेंट की बात कर रहे था और याँ पे हम वा सकोब वरेडेशन की बात कर रहे थी तो जिस तर आपने मैंशन किया है हमने जस्ट ईंशोर का ने कंप्लीशन तो इस पर सीक्मेंस पिर सकोब गाने पहले हो और क्वालिटी विचेटिंग जो बाद म बेम नई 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 इसा बिलकुल हो यह There you have a sub LAUGHTER वह यह समझे यह काम तो इतना बड़ा है लेकिन असल में काम हो रहा है वह एकशन हो रही है अच्छिन को अप्ना पूरा प्रज़क्त संज़ें थाईम यह संदस Kate Sc borrow की को रही है इन Christ recognizing coupon थे को बैifi क्लिडेशन भी हो रही तो वैसी वेवी है वो तो हमने इसी लिए जाइल किया क्योंकि स्कोप कंफर्मड ही नहीं था और स्कोप को हमने खुरी अजाज़त दी जो मर्जी करो हम सिर्फ अपने एक दो हफ्ते के प्रॉजेट को मेनेज कर रहे हैं जब यह कंप्लीट होगा तो फिर हम अगला पैकेट उठाएंगे आड़ दस एक्टिविटीज का उसको करेंगे फिर उससे अगले को करेंगे जो जो हम काम करते जा रहे हैं उसके तमाम शरायत पूरी हो रही है लेकिन जो रिक्वार्मेंट्स हैं दे आर चेंजिंग और दे आर चेंजिंग फार फ्यूचर वर्क नॉट है टाइम भी पूरा हो गया है लेट्स कॉल इट डे अन्वर साब कुछ कहना चाह रहे हैं प्लीज जो ब्रेंड बेक्डाउं स्ट्ट्चर है जनाब डव्लूब यस जो है यह जब हम स्कूप डिफाइन कर रहे हैं अगर उस वक्त ब्रेक्डान स्ट्ट्चर जो हम नहीं प उसको फिर उसी तरह लेकर चैन्ज हो जिस लेवल बाके हमने ब्रेक्डान वहां के किया हुआ एक बात तो बहुत क्लियर है कि डव्लूब यस के बगएर आप प्रॉजेक्ट नहीं कर सकते हैं अच्छा उस लेवल का नहीं हुआ नहीं हुआ नहीं हो सकता नहीं हैं आप फॉर्दर एक्स्प्राइन बाद में हो जाये लेकिन पूरा तो बनाना है उसी की बुनियाद पर तो प्लैन होना है अगर आपका डव्लूब यसी नहीं बना हुआ और मैं इस बात को जानता हूं कि डव्लूब यस लोग बनाते ही नहीं हैं और प्रॉजेक्ट कर रहे होते जैसे जह रहा है इसी जो से क्या रहा हूं यह गलत प्रेक्टेस हो बनाए कोई नी आपने कृटिकल पाथ भी नहीं बनाया बगैर WBS के activities इंटिफाइई न हो सकते, बगैर activities के हम उनका estimates नहीं लगा सकते, और उनका sequence नहीं बना सकते और बगैर sequence और activities और estimates के, हम network diagram नहीं establish कर सकते, और critical path नहीं निकाल सकते, गजाई इंट नहीं पनेगा तो कबी भी metered अपना GAN चार्ट नहीं क्रियेट हो सकता कभी भी नहीं हो सकता तरीका ही कोई नहीं है अगर किसी ने नेटवर्क डियाग्राम सुरी GAN चार्ट डिरेक्ली बना लिया है तो उसने दो नमरी किये उसको अफ़ल तो काम करना नहीं आता और फिर जिसको दिखा रहा है उसको भी टके का नहीं पता वो भी कह रहा हाँ क्या बात है आपने तो बड़ा जबड़ा स्चार्ट बनाया वाट नॉंसेंस यार कब कमस कम समझ तो लें कि ये क्या बनाया इसने फिर एक और important element इसमें ये होता है कि जब आप ये सारे काम कर रहे होते हैं planning के तो पूरी टीम का involved होना दूरी होता है मैंने देखा project manager साब उठके गए हैं बॉस के पास गए होकम लेके आए हैं project का फिर कमरे में अपने आपको उसने बंद कर लिया वहां बैठके उसने अप्रोजेक्ट पर सारी कारवाईयां की ना requirement gather की ना analysis की ना टीम से control किया कुछ भी नहीं किया और आदे घंटे के बाद वो एक गैंचार्ट बनाके और प्रूफ करवाके baseline कराके लिया है आप क्या समझते हैं ये प्रॉजेक्ट हो रही है इस इस ना प्रॉजेक्ट परेजिए अधिया इस लिए प्रॉजेक्ट फेल होते हैं और आई रेट ऑफेलियर वह इसी वजह से हो चलेंग थैंक्यू वरी मच आज लेट्स कॉल इट टोडे और कल तो नहीं चार दिन होगे ना आज हमारे पूरे अगले हफते इन्शाला हमारे चार दिन और चलेंगे और अभी हमने स्केजूल भी करना है और अल्ला करें हम दो थोड़ा स्पीड तेज कर लें क्योंकि हमारे बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा लेक्ष्ट रोगे विवर स्पोस्ट तो एफ 35 आर्ड और वी आर कंप्रेटिंग 75 वार्स अलाब अलाकर रजी थैंक यू वरी मुच और टेकेर लाफिर्स